Hello and Jai Hind student, welcome back to your own channel sir Tarun Rupani, exclusive channel for ICSE board students. और आज बारी है फिजिक्स के चैप्टर हाउसहोल्ड सर्किट की। हाँ, वो सर्किट, वो पाथ ऑफ करंट जो आपके घर में पास हो रहा है। चलिए, क्या आप जानते हैं कि जो करंट प्रोड्यूस हो रही है वो एक पावर जनरेटिंग स्टेशन में प्रोड्यूस हो रही है जो आपकी घरों से कई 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 किलोमीटर दूर होता है। कभी-कभी तो 50 से 100 किलोमीटर दूर होती है पावर जनरेटिंग स्टेशन, और आपके घर में जो बिजली आ रही है उसका पोटेंशियल, उसका पोटेंशियल डिफरेंस है 220 वोल्ट, जबकि पावर जनरेटिंग स्टेशन पे जो बिजली पैदा हो रही है वहां पर 11,000 वोल्ट पैदा हो रही है। 11,000 वोल्ट को 220 वोल्ट पर भेजा जा रहा है। जानते हैं क्यों? चलिए पूरा चैप्टर डिटेल में समझते हैं और इसको आपके साथ यस सिंपल से सिंपल लैंग्वेज में क्लियर कर दूंगा। पूरा चैप्टर अगर आपने देख लिया तो उसके बाद आपको इवन आपकी बुक भी नहीं खोलनी होगी, क्योंकि हर कुछ एब्सोल्युटली आपके लेटेस्ट सिलेबस को मैप कर दिया गया है। सब कुछ है इसमें, हाँ हर कुछ है जो आपको इस चैप्टर में समझना है एकदम सिंपल लैंग्वेज में। तो बात करते हैं सबसे पहले सर्किट की। तो सर्किट है क्या? तो सर्किट एक पाथ है। किसका पाथ है? Electricity के फ्लो करने का पाथ है। हाँ, एक सिंपल सर्किट में क्या हो सकता है? एक सिंपल सर्किट में करंट सोर्स जैसे कि बैटरी या सेल एक करंट सोर्स है, एक कंडक्टर है मतलब कि कंडक्टिंग वायर है, और लोड है, लोड है मतलब कोई एक अप्लायंस है, अब वो एक बल्ब भी हो सकता है, एक फैन भी हो सकता है। तो एक सर्किट में ये तीनों चीजें होती हैं। चलिए अब देखते हैं सर्किट इन जनरल क्या मतलब होता है। आपके और मेरे घर में क्या ये सर्किट है? यस या नो करके मुझे कमेंट बताइएगा। हाँ, यस या नो करके कमेंट करके बताइएगा क्या आपके घर में ये सर्किट है। तो a circuit can be used in general sense to refer any fixed path, fixed part that electricity, data or a signal can travel through. ध्यान दिया आपने? अगर हम इसी को कहते हैं करंट का सर्किट, तो सिर्फ करंट फ्लो कर रहा होता। तो आपके घर में क्या सर्किट है? आइए एक सर्किट मैं आपको दिखाता हूं। आप देखें, एक बैटरी जो कि आपके लिए क्या है, करंट का सोर्स है, करंट का सोर्स हो गया, करंट का सोर्स बैटरी, और ये रही आपके लिए एक कंडक्टिंग या कंडक्टर। कंडक्टर वो है जो आपके करंट को ले जा रहा है। ये है कंडक्टिंग वायर जिसको हम कह रहे हैं कंडक्टर। आप देख रहे हैं इसमें एक रेजिस्टर बना हुआ है। हाँ, रेजिस्टर एक डिवाइस होता है जो ऑब्स्ट्रक्शन ऑफर करता है to the flow of current. और उसके बाद एक लोड, लोड के रूप में क्या है आपके पास? लोड के रूप में है आपके पास एक बल्ब। हाँ, लोड कोई भी डिवाइस हो सकता है, कोई भी अप्लायंस होता है जिसमें कि इलेक्ट्रिक करंट फ्लो कर रही है। और क्या है? स्विच, जो कि एक ऑन ऑफ डिवाइस है। सही सुना आपने, ऑन ऑफ करने वाला डिवाइस है। और वापस करंट का पाथ कंप्लीट। तो ये कंप्लीट पाथ ही एक सर्किट होता है। चलिए, हाँ, अब आप कहेंगे सर्किट दो टाइप का होता है सर, ओपन और क्लोज्ड। तो ओपन सर्किट में करंट फ्लो नहीं करेगी क्योंकि सर्किट कंप्लीट नहीं है, और क्लोज्ड में करंट फ्लो करेगी। आप इसको इस सिंबल में भी देख सकते हैं। हाँ, ये रहा प्रॉपर सिंबल। आप देखेंगे थ्री सेल, थ्री सेल्स यहां जुड़ी हुई हैं। एक सिंगल जो ये बड़ा लाइन खींचा है ये है प्लस, और ये जो छोटा वाला थिक वाला बना हुआ है ये माइनस। तो ये एक सिंगल क्या है, एक सेल है। और क्योंकि कलेक्शन ऑफ सेल है, एक नहीं दो नहीं तीन है, तो collection of cell is called as a battery. Clear है? अब तो क्लियर हो गया सेल और बैटरी में क्या अंतर है। जो एक सिंगल होगा पॉजिटिव नेगेटिव, वो एक सेल है। तो आपके घर में बैटरी लगी हुई है, हाँ, आपके इन्वर्टर के साथ बैटरी लगी हुई है, उसके अंदर कई सारी सेल्स हैं। और ये रहा रजिस्टर का सिंबल, जिगजैग बना हुआ, ये लाइट सोर्स है, लोड है आपके पास, और स्विच है। तो ये है diagrammatic representation of a circuit. और आपके और मेरे घर में डेफिनेटली ऐसे बहुत सारे सर्किट्स हैं। हम पूरे घर के अब सर्किट के बारे में समझने से पहले समझेंगे कि कैसे इलेक्ट्रिक power हमारे घर तक पहुंच रहा है। तो transmission of power from the generating station to our own home, आप और मैं कंज्यूमर हैं, कैसे आ रहा है इसको समझते हैं। तो जो इलेक्ट्रिक power है वो प्रोड्यूस होता है power जनरेटिंग स्टेशन में, जो यूजुअली क्या होते हैं, थर्मल power स्टेशन है हमारे भारत में। हाँ, हमारे भारत में थर्मल power मतलब power प्रोड्यूस हो रहा है, पर किससे प्रोड्यूस हो रहा है, हीट देकर करके। कैसे हीट, कैसे? कोल को, फॉसिल फ्यूल को, पेट्रोलियम को बर्न करके। ये हमारा सबसे मेजर सोर्स ऑफ power है। तो हमारे देश में power प्रोड्यूस हो रहा है power स्टेशंस पे, जो हमारे घरों से बहुत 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 दूर है। ये power जनरेटिंग स्टेशंस ये power generating stations electric power produce करते हैं, पर कितने वोल्ट में प्रोड्यूस करते हैं? 11000 वोल्ट। कितना? 11000 वोल्ट में प्रोड्यूस करते हैं, जो कि बहुत बहुत हाई है। सर 11000 ही वोल्ट क्यों प्रोड्यूस करते हैं, ये क्वेश्चन पूछेंगे। क्योंकि 11000 से ऊपर प्रोड्यूस करेंगे तो इंसुलेशन होने लगेगा, अर्थात Electricity को पास करने में दिक्कत आएगी। तो इससे नीचे प्रोड्यूस कर देते हैं, क्यों 11000 ही वोल्ट प्रोड्यूस कर रहे हैं? इसके नीचे अगर करंट प्रोड्यूस करेंगे तो प्रॉब्लम आएगी करंट का लॉस का, हीटिंग की इफेक्ट से करंट लॉस होने लगेगा, हाई करंट क्या होगा, पास करेगा, जो कि वेस्टेज हो जाएगा। तो दोनों ही प्रॉब्लम है। अबव 11000 वोल्ट प्रोड्यूस नहीं करते हैं, लाइन लॉस इंडक्शन से, हाँ पास नहीं हो रहा है, इंसुलेशन से हो रहा है। दूसरा हो रहा है अगर 11000 वोल्ट से कम करते हैं तो करंट का वेस्टेज हो रहा है, हाई करंट जनरेट हो रही है। अब आता है जब हम प्रोड्यूस 11000 कर रहे हैं, हमें 11000 तो घरों को सप्लाई नहीं करना है और 11000 सबकी रिक्वायरमेंट भी नहीं है, क्योंकि इंडस्ट्रीज की रिक्वायरमेंट कुछ अलग है। जैसे हैवी इंडस्ट्रीज की रिक्वायरमेंट अलग होगी, लाइट इंडस्ट्रीज की रिक्वायरमेंट अलग होगी, और आपके मेरे घर में कितने वोल्ट में अप्लायंसेस चलते हैं। हाँ, आपका जो फैन है देखिए ऊपर, और आपके जो ट्यूबलाइट्स लगे हैं, बल्ब्स लगे हैं, वो कितने कितने वोल्ट पे अप्लाई करते हैं, कितने वोल्ट पे चलते हैं, चलिए बताइए। हाँ आप लिखिए जब तक हम आगे बढ़ते हैं और आपको इसको और क्लियर करते हैं। तो जो power जनरेटिंग स्टेशन है वो डायरेक्ट हमारे घर में 11000 वोल्ट सप्लाई नहीं करता है, क्योंकि अगर इतना वोल्ट हमारे घर में आएगा तो हमारे सारे अप्लायंसेस बर्स्ट हो जाएंगे। इतना हाई वोल्टेज पाकर के सबसे पहले तो हमारा fuse उड़ जाएगा। हाँ, हमारा fuse उड़ जाएगा, हमारे इलेक्ट्रिकल डिवाइसेस का fuse उड़ जाएगा। तो इसीलिए 11000 वोल्ट को कंज्यूमर को सप्लाई नहीं किया जा सकता है, बल्कि इससे लेसर अमाउंट ऑफ वोल्ट चाहिए। आपको बताना है कितना वोल्ट चाहिए। तो जब लाइन की बात करते हैं 11000 वोल्ट की सप्लाई नहीं करते हैं, पर 11000 ही क्यों? तो मैंने कहा 11000 से ट्रांसमिशन कर पाते हैं, 11000 वोल्टेज, हाँ 11000 वोल्टेज तक करंट को रेस करते हैं ताकि लॉस ऑफ एनर्जी ट्रांसमिशन के दौरान power स्टेशन में जो 11000 वोल्ट प्रोड्यूस हुआ है उसको बल्कि और इंक्रीज करते हैं ताकि वहां से करंट आपके घर तक आ सके, क्योंकि बहुत लंबा डिस्टेंस ट्रेवल करना पड़ता है। तो इस लॉन्ग डिस्टेंस को ट्रेवल करने के लिए इसको हाई, यस, हाई पोटेंशियल पे ले जाते हैं ताकि लॉस ऑफ एनर्जी ना हो।
अब आता है कि सर हम लोग जो करंट प्रोड्यूस कर रहे हैं वो एसी टाइप की है, अल्टरनेटिंग करंट है। जो power स्टेशन प्रोड्यूस कर रहे हैं वो अल्टरनेटिंग प्रोड्यूस कर रहे हैं, जिसमें कि line of flow of current जो है वो स्ट्रेट पाथ में नहीं है, वन डायरेक्शनल फ्लो नहीं है, ठीक है ना, बल्कि reversal of direction of flow भी होता है इसमें, जिसमें अल्टरनेटिंग करंट होती है, change in the pattern of the flow of current. जबकि डीसी करंट क्यों नहीं यूज करते? हाँ, अब आप कहेंगे सर डीसी करंट मतलब डायरेक्ट करंट, वो क्यों नहीं प्रोड्यूस करते हैं हमारे power स्टेशन? डायरेक्ट करंट का फ्लो मतलब होता है एक सिंगल पाथ में फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होना। इसकी वजह से क्या हो जाएगा कि power जनरेटिंग स्टेशन से आपके घर तक सेम, सेम पोटेंशियल पर या सेम करंट पहुंच ही नहीं पाएगी, सारी करंट क्या हो जाएगी, distribution में लॉस हो जाएगी। सही सुन रहे हैं, सारी करंट क्या हो जाएगी, distribution में लॉस हो जाएगी। So it is not possible to step up और स्टेप डाउन, क्योंकि इस करंट को ना हम स्टेप अप कर सकते हैं ना तो स्टेप डाउन कर सकते हैं। जितने पोटेंशियल पे जा रहे प्रोड्यूस हो रही है उतने ही पोटेंशियल पे वो क्या हो जाएगी, घरों को सप्लाई हो जाएगी। और आपकी और मेरे घरों को कितना पोटेंशियल चाहिए, तो 220 वोल्ट। अब आपका एसी हो, चाहे आपका बल्ब हो, चाहे आपका गीजर हो, सबको 220 वोल्ट ही चाहिए। हमारे देश में, भारत में अप्लायंसेस 220 वोल्ट पे काम करते हैं। क्या सारी दुनिया में ऐसा ही है? नहीं नहीं, अमेरिकन कंट्रीज में ये 110 वोल्ट है। हाँ, 110 वोल्ट है। इसीलिए आप अमेरिका के कोई अप्लायंसेस, अमेरिका में आपने कोई अच्छा कैमरा खरीद लिया, आईफोन खरीद लिया और आप सोचते हैं कि इंडिया को ला करके लगा देंगे, और आपके इंडिया में वो काम नहीं कर पाएगा, क्योंकि इंडिया का पोटेंशियल, भारत में जो पोटेंशियल डिफरेंस ऑफ वोल्टेज है, हाँ, वो 220 वोल्ट है। समझ गए? आपके सारे डिवाइसेस 220 वोल्ट पे चलते हैं, भली भली उसको स्टेप डाउन या स्टेप अप करके उसका वोल्टेज बढ़ाया घटाया जाता है। ठीक है, क्या घर में आपके स्टेबलाइजर लगा है? क्या आपके एसी के साथ स्टेबलाइजर लगा है? एसी को ऑन करते हैं तो सबसे पहले स्टेबलाइजर ऑन होता है एसी को, को करंट सप्लाई करने के लिए। है ऐसा? जरूर मुझे बताइएगा। तो उसका यूज क्या है? वही, वही मेंटेन करता है पोटेंशियल डिफरेंस। अगर आपके घर में लो पोटेंशियल होगा तो घर में जो एसी लगा है उसके साथ अटैच, उसके साथ अटैच स्टेबलाइजर है, या इवन फ्रिजेस जो हम यूज कर रहे हैं, रेफ्रिजरेटर यूज कर रहे हैं, उनमें भी लगा हुआ है, वो स्टेप अप कर देता है अगर पोटेंशियल लो होता है। हां, अगर 220 वोल्ट से कम करंट आ रही है तो उसको वो सप्लाई कर देता है, तभी वो एसी काम कर पाता है।
समझ गए ना आप? तो डीसी करंट नहीं यूज करते हैं और हमारे देश में जो वोल्टेज है वो अल्टरनेटिंग फ्रीक्वेंसी ऑफ 50 हर्ट्ज है। कितना नंबर याद कर लीजिए, एमसीक्यू क्वेश्चंस को मैंने ज्यादातर क्या कर रखा होता है, हाईलाइट या अंडरलाइन कर रखा है, इसीलिए इन नंबर्स को आपको ध्यान देना पड़ेगा, या और भी जहां जहां ऐसा लगेगा मैं उसको अंडरलाइन या हाईलाइट करता रहूंगा, आप ध्यान दीजिएगा। 50 हर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी है हमारे घर में। 50 हर्ट्ज मतलब होता है 50, हाँ, पर सेकेंड, हर्ट्ज इज पर सेकेंड। आइए आपको एक डायग्राम से दिखा रहे हैं कि किस तरीके से पावर जनरेटिंग स्टेशन से आपके घर तक, हाँ आपके घर और मेरे घर तक बिजली आ रही है। यहां पर, यहां पर वो क्या हो रहा है, आपके घरों तक बिजली आ रही है। सबसे पहले इस डायग्राम को देखते हैं। इस डायग्राम में यहां पर पावर जनरेटिंग स्टेशन है जिसमें बॉयलर होता है। बॉयलर क्या करता है, एक बड़ा सा स्टीम प्रोड्यूस करने वाला चैम्बर होता है जहां पे पानी बॉयल होता है। ये पानी बॉयल होकर के क्या करता है, इसमें एनर्जी आ जाती है। बॉइल्ड वाटर वेपर के रूप में एनर्जी आ जाती है। इस वाटर वेपर से टरबाइन चलाया जाता है। टरबाइन एक रोटेटिंग मशीन है जिसको मूव करने से क्या होता है, जनरेटर्स चलते हैं। जनरेटर्स क्या करते हैं, मैकेनिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में चेंज करते हैं। फाइनली इस टरबाइन की वजह से जनरेटर ऑन हुआ और यहां प्रोड्यूस हुई Electricity. जनरेटर क्या करते हैं, Electricity प्रोड्यूस करते हैं। 11,000 किलो वोल्ट, 11,000 केवी, हाँ, 11 केवी या 11,000 वोल्ट का पोटेंशियल का करंट प्रोड्यूस हो गया। ये करंट जहां प्रोड्यूस हो रहा है, कहां पर, पावर स्टेशन पे ही इतने हाई पोटेंशियल का करंट प्रोड्यूस हो रहा है। हाँ, इसे कहते हैं ग्रिड सब स्टेशन। पावर स्टेशन पे खुद मौजूद है ग्रिड सब स्टेशन। ये ग्रिड सब स्टेशन अब यहां से इसको और हाई पोटेंशियल पे ले जाएगा। क्या करता है, यहां पे लगा होता है स्टेप अप ट्रांसफार्मर। सर ये कैसा ट्रांसफार्मर होता है और ट्रांसफार्मर होता क्या है? ट्रांसफार्मर एक डिवाइस है जो क्या करता है, पोटेंशियल को चेंज कर सकता है। इसमें प्राइमरी और सेकेंडरी दो कॉइल्स होती हैं जिसका काम है रिसीव करना करंट को एट वन पोटेंशियल और आउटपुट में करंट को अदर पोटेंशियल में चेंज कर देना। प्राइमरी कॉइल रिसीव करती है करंट को और सेकेंडरी कॉइल क्या करती है, उसका आउटपुट जनरेट करती है। तो एक ट्रांसफार्मर एक डिवाइस है जिसमें स्टेप अप ट्रांसफार्मर क्या करता है, पोटेंशियल को इंक्रीज करता है। तो कितना पोटेंशियल तक ले जाना है हमें, 1,32,000 वोल्ट। तो स्टेप अप ट्रांसफार्मर लगा हुआ है खुद कहां पर, पावर जनरेटिंग स्टेशन पे, जिसका नाम है ग्रिड सब स्टेशन। ये स्टेप अप ट्रांसफार्मर अब करंट को 1,32,000 वोल्ट में, इतने हाई वोल्ट में प्रोड्यूस, अ, सेंड करता है, ट्रांसमिट करता है। क्यों इतना हाई वोल्टेज? इतने हाई वोल्टेज से क्या होगा, करंट लॉन्ग डिस्टेंस तक ट्रेवल कर पाएगी और वेस्टेज या loss of current due to heating नहीं होगा, कम होगा। नहीं तो नहीं होगा, होगा जरूर पर कम होगा। और इसके लिए थिक वायर्स होती हैं। कैसी वायर्स होती हैं? High tension wire. कौन सी वायर होती लगी होती है यहां पर? हाई टेंशन वायर लगी होती हैं जो कि कई गुना थिक होती हैं। मल्टीपल क्या होते हैं, रोल्स बने होते हैं एल्यूमिनियम के केबल्स के। ये थिक केबल्स होती हैं जो कि हाई करंट तक बर्दाश्त कर सकती हैं, मेल्ट नहीं होती हैं। इनको आपने देखा होगा, आप हाईवेज में जब जा रहे होते हैं तो आपने ऐसे बड़े-बड़े टावर्स देखे होंगे। ये इलेक्ट्रिक पोल टावर्स हैं, यहां कह सकते हैं हाई टर्मिनेटिंग टावर्स हैं, जहां पर से क्या हो रहा है, ये करंट को हाई एरियाज से बहुत ऊंचाई तक पास कर रहे हैं। लोअर एरियाज में इसलिए नहीं पास करते हैं क्योंकि इसके आसपास बहुत सारा मैग्नेटिक इफेक्ट पैदा होता है, यहां खूब सारा मैग्नेटिक इफेक्ट पैदा होता है, इसलिए बहुत ऊंचाई पर होती है। हाँ, लोगों के घरों खेतों से आप देखेंगे बहुत ऊंचे से ये करंट फ्लो करती हुई जाती है, बहुत हाई पोटेंशियल की है, वेरी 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 डेंजरस है। हाँ, इसके आसपास तो इवन क्या होता है, फ्लाइट भी नहीं उड़ सकता है क्योंकि वो क्रैश हो जाएगा, इतना हाई पोटेंशियल है। तो इससे करंट दूर दूर तक पहुंचती है। सबसे पहले करंट आके मिलती है मेन सब स्टेशन में। मेन सब स्टेशन एक सिटी का स्टेशन होता है, शहर की एंट्री पे क्या होता है, बड़े-बड़े शहरों की एंट्री पे ये स्टेशन होता है। यहां से क्या होता है, step down transformer. Step down transformer क्या करता है, इसके पोटेंशियल को कम कर देता है। यहां पे जो पोटेंशियल 1,32,000 था उसको वो चेंज कर देता है, स्टेप डाउन कर देता है 33,000 वोल्ट में। किसको चाहिए 33,000 वोल्ट? इतना पोटेंशियल कौन यूज करता है? तो जो हैवी इंडस्ट्रीज होती हैं, जैसे कि आयरन एंड स्टील इंडस्ट्री। यहां पर स्मेल्टिंग ऑफ आयरन के लिए, आयरन को पिघलाने के लिए, बड़े इंडस्ट्रियल कन्वर्जन्स करने के लिए बहुत हाई पोटेंशियल पे चाहिए होती बिजली, इसीलिए यहां पर 33,000 वोल्ट सप्लाई होता है। और बाकी बची 33,000 वोल्ट किसको सप्लाई कर देते हैं? अगले सब स्टेशन को नाम है इंटरमीडिएट। शहर के ठीक अंदर घुसने से पहले, सिटी सब स्टेशन पे घुसने से पहले ये इंटरमीडिएट सब स्टेशन पे जाता है, जहां पे फर्दर स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर है। यहां पर एक और स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर लगा है, क्योंकि अभी करंट को और नीचे लाना है, पोटेंशियल को और रिड्यूस करना है और 220 वोल्ट में कन्वर्ट करना है, क्योंकि आपके और मेरे घर में तो 220 वोल्ट की पोटेंशियल की रिक्वायरमेंट है। तो यहां से 11,000 वोल्ट में कन्वर्ट हो जाता है। 33,000 से 11,000 वोल्ट में कन्वर्ट होता है और सप्लाई हो जाता है लाइट इंडस्ट्रीज को। अब लाइट इंडस्ट्रीज जैसे छोटा मोटा इलेक्ट्रिकल पार्ट्स बनाने वाली इंडस्ट्री या इलेक्ट्रॉनिक इंडस्ट्री, स्टेशनरी का काम करने वाले लोग, हाँ ऐसे लोग जो पेपर का काम कर रहे हैं, स्टेशनरी का काम कर रहे हैं, प्रिंटिंग का काम कर रहे हैं, वहां है लाइट इंडस्ट्रीज जो कि इनके प्रोडक्ट स्मॉल क्वांटिटी में बनते हैं और Electricity कम सप्लाई need करते हैं, कम वोल्टेज चाहिए होता है, तो ये 11,000 वोल्ट में इनके डिवाइसेस काम करते हैं। और इसके बाद आता है सिटी सब स्टेशन। ये सब स्टेशन शहर के अंदर होता है, यूजुअली आपके घर के आसपास जहां से बिजली सप्लाई हो रही है आपके घर को, जिससे आपकी एरिया के आसपास जरूर से बिजली कलेक्शन का डिपॉजिट का ऑफिस होगा, पता करिएगा। क्या कहा, आपके घर के कुछ किलोमीटर दूर, हो सकता है 1 किलोमीटर, 2 किलोमीटर, 5 किलोमीटर दूर, हां आपके घर के नजदीक क्या है, power, power सप्लाई स्टेशन है, नाम है सिटी सब स्टेशन। यहां पर क्या लगा हुआ है, यहां पे फिर लगा है स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर। ये जो स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर है ये और करंट को और सॉरी पोटेंशियल को 11,000 से कन्वर्ट करता है और 220 तक भी चेंज कर देता है। हाँ 220 में भी चेंज करता है, कभी-कभी तो ये 440 वोल्ट में चेंज करता है। और आ, जो आपके न-, घर के नजदीक जो बड़े-बड़े खंबे लगे हैं, पिलर लगे हैं, देखिए बिजली के खंबे लगे हुए हैं, उन खंभों पे ये 440 वोल्ट भी भेजता है कभी-कभी, है ना। और वहां से वो क्या करता है, फर्दर 220 वोल्ट पे आपके घर पे सप्लाई होते हैं। तो फाइनली हमारे पूरे भारत में कश्मीर से कन्याकुमारी तक सिर्फ 220 वोल्ट पे ही सारे डिवाइसेस काम करते हैं। हाँ, तो ये पूरा कंसेप्ट है किस तरीके से, हाँ मैंने इसको सिंपल लैंग्वेज में कन्वर्ट करने की, हाँ कलर्ड और सिंपल लैंग्वेज में चेंज कर दिया ताकि आप इजीली अंडरस्टैंड कर पाए। आइए अब देखते हैं, अब बिजली आपके घर के अंदर एंटर करने वाली, यहां तो इलेक्ट्रिक पोल पर पहुंची है जो घर के नजदीक है। ये बिजली का खंबा जो आपके घर के पास है वो ये रहा। अब ये बिजली का खंबा है और यहां पर यस बिजली के खंबे पर लगा होता है कंपनी स्विच, कंपनी fuse या पोल, यस सही सुना, पोल fuse. यहां पर आपके घर पर एंटर करने से पहले लिखा हो, बना होता है पोल fuse या कंपनी fuse. ये fuse कहां होता है? ये fuse आपके मीटर से पहले घर में जो लगा इलेक्ट्रिक मीटर है, मीटर क्या करता है, बताता है कंजम्पशन ऑफ इलेक्ट्रिक एनर्जी, हमने कितनी एनर्जी कंज्यूम की, तभी तो हम बिल दे पाएंगे ना। इस यूनिट को मेजर करने के लिए किसमें मेजर करता है ये यूनिट, ये जो यूनिट मेजर करता है वो है किलोवाट आवर, जिस यूनिट में हमारे घर में बिजली का बिल आता है। मेरे और आपके घर में जो बिजली का बिल होता है वो किलोवाट आवर के रेट पे है। हमारे, हमारे पूरे भारत में जो बिजली का बिल है वो किलोवाट आवर। अब किलोवाट आवर क्या होता है? 1 किलोवाट इंटू 1 आवर। इसका मतलब है अगर power of 1 kilowatt is supplied for time of 1 duration, then energy is, then electrical energy is 1 kilowatt hour. समझ गए? 1 किलोवाट की एनर्जी एक घंटे तक अगर आपके घर में सप्लाई की जा रही है तो वो वैल्यू हो जाएगी 1 यूनिट। क्या इसको यूनिट के नाम से, कमर्शियल यूनिट, तो कौन मेजर करता है ये? ये बिजली का मीटर इसीलिए घर पे लगाया गया है ताकि आपके घर के बिजली का, क्या आपके घर में बिजली के मीटर की रीडिंग करने वाले लोग आते हैं? जरूर आते होंगे। अगर आपने प्रीपेड मीटर नहीं लिया होगा, हाँ आजकल प्रीपेड मीटर भी आ रहे हैं, जैसे प्रीपेड सिम होता है ना, जितना पैसा डलवाओगे उतनी देर तक, बताइए प्रीपेड है कि पोस्टपेड है? हाँ ये जैसे मेरे घर में पूछेंगे आप तो मेरे घर में ये पोस्टपेड लगा हुआ है। इसका मतलब है कि जब महीना पूरा हो जाएगा, महीने में कितना मैंने बिजली कंज्यूम किया ये लोग देख लेंगे। कैसे देखते हैं उन लोग? लास्ट मंथ यहां पे जो रीडिंग थी लेट्स अज्यूम 1000 थी, इस इलेक्ट्रिक मीटर में लास्ट मंथ रीडिंग थी मेरे घर में 1000, और एक महीने बाद जब वो मीटर रीड करने आ रहा है तो उसने देखा कि हमारी रीडिंग हो गई है 1200। तो इसका मतलब हुआ कि 1 मंथ में मैंने 200 यूनिट्स ऑफ, 200 यूनिट्स ऑफ बिजली जलाई है, तो 200 यूनिट्स का हमें बिल पे करना पड़ेगा। लेट्स अज्यूम कि 1 किलोवाट का रेट है 10 रुपीस, तो 200 किलोवाट का रेट हो जाएगा 2000 रुपया। अब समझ गए कैसे ये काम करता है। तो ये जो पोल पे लगा fuse है ये भी क्या करता है, हेल्प करता है कि अगर एक्सेस करंट हमारे घर में आ रही है। अब ये करंट कैसे डिसाइड होगी कि कितनी करंट हमारे घर में चाहिए? जब हम कंपनी से, हम जब गवर्नमेंट से या इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी से जब करंट लेना चाहते हैं, मतलब अपने घर में बिजली लेना चाहते हैं, तो हम उन्हें इन्फॉर्म करते हैं, हम उन्हें इन्फॉर्म करते हैं कि भैया मुझे क्या करिए, मुझे मीटर लगवाना है और मेरे घर का कंजम्पशन कितना है, 10 किलो वोल्ट का है, तो हमें बताना पड़ेगा कितना, 10 किलो वोल्ट। तो वो यहां पर 50 एम्पियर का fuse लगाएंगे, 50 एम्पियर fuse फॉर 10 किलो वाट। मेरे घर में मुझे लगता है कि मुझे 10 किलोवाट तक का power की जरूरत है, 10 किलोवाट के बिजली की जरूरत पड़ेगी, तो मुझे बताना पड़ेगा। और फिर क्या करेंगे लोग, पोल में fuse लगाएंगे 50 एम्पियर का, जो कि 10 किलोवाट तक के power सप्लाई को बर्दाश्त कर पाएगा। समझ गया ना? इससे ज्यादा अगर क्या होगा, करंट आएगा तो, तो टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, यहां से ही क्या हो जाएगा, ये fuse ब्लो ऑफ हो जाएगा। कहां लगा ये fuse? देखा आपने, ये fuse कंपनी पोल, जो इलेक्ट्रिक पोल है उसी पे लगा दिया गया होता है, हमारे मीटर पे एंटर करने से पहले होता है। ये हमारे मीटर में जो करंट आ रही है लाइव वायर के थ्रू, जिसको हम फेज वायर कहते हैं, उस पे ही लगाया जाता है, ठीक है, हमारे घर से पहले। और ये मीटर जो हमारे घर के यूजुअली बाउंड्री वॉल पे लगाया गया होता है, हाँ आप देखिए आपके घर की बाउंड्री वॉल पे लगा हुआ है, या आपने कभी-कभी किसी, बहुत लोगों ने अपने घरों में एक छोटा सा बक्सा बना रखा है, एक छोटी सी अलमीरा बना रखी है और उसमें क्या रखा है, अपने अपने घर में मीटर रखा है। आप बताइए आपके घर में कहां है? दीवार पे लगा हुआ है घर की बाहर वाली, या घर के जो एंट्रेंस पे ही क्या है, एक छोटी सी अलमीरा बनी हुई है और उसके अंदर क्या रखा है, कंपनी fuse, ये कंपनी मीटर लगा हुआ है, बिजली का मीटर लगा है। बताइए कहां लगा है? हाँ आप बताइए, तब तक मैं आगे बढ़ता हूं। तो ये पहला fuse आपको मिल गया, कंपनी fuse, ये पोल fuse है, कंपनी fuse है, और ये सिर्फ और सिर्फ बिजली डिपार्टमेंट के लोग ही लगा सकते हैं। इसका मतलब है हाई वोल्टेज आएगा, ये fuse उड़ जाएगा, आपको ये fuse इलेक्ट्रिक डिपार्टमेंट के लोग ही बदल सकते हैं क्योंकि पोल fuse है, कंपनी fuse है। इसके बाद करंट आ रही है हमारे मीटर पर, ये लाइव वायर है और ये देख रहे हैं आप neutral वायर है। लाइव वायर करंट ले आती है तो रिटर्न में ले जाती है कौन सी, neutral वायर, ठीक है। एक में इलेक्ट्रॉन्स फ्लो इन कर रहे हैं तो एक से लौट भी तो रहे होंगे, तो लौटने वाली वायर का नाम है neutral वायर। देखिए आप पीछे देखेंगे दोनों ही आपको पोल से मिल जाएंगी। तो अब ये मीटर ध्यान से देखिए, ये जो मीटर है आपके करंट को लेगा, आपके डिवाइसेस को जितना आप करंट ले रहे हैं, और आपके घर को सप्लाई कर देगा। सबसे पहले इस करंट से करंट से पहुंचेगी कहां पर? यस, आपके इलेक्ट्रिक मीटर से करंट पहुंचेगी एक MCB में। MCB का फुल फॉर्म है मिनिएचर सर्किट ब्रेकर। जी सही सुन रहे हैं, मिनिएचर सर्किट ब्रेकर। यहां पर एक डीपी भी लगा होता है, डबल पोल स्विच लगा होता है। कौन सा स्विच लगा होता है ये सर? डबल पोल स्विच क्या होता है? डबल पोल स्विच मतलब एक ऐसा स्विच जो साइमल्टेनियसली लाइव और neutral वायर दोनों को कट कर सकता है। यूजुअली जो स्विच होते हैं वो लाइव वायर को ही क्या करते हैं, का कनेक्शन कट करते हैं, पर डबल पोल स्विच क्या करता है, लाइव और neutral दोनों की वायर का, यस, दोनों का क्या करता है, सर्किट ब्रेक या मेक कर सकता है। इसीलिए इसका नाम है डबल पोल स्विच। तो ये डबल पोल स्विच पे करंट पहुंचती है। आपने देखा होगा कि आपके मीटर के बगल में कुछ ऐसा डंडे टाइप का लगा होगा, इसको उठाना पड़ता है। उठाने से क्या होता है, यस, करंट आ जाती है। अगर वापस नीचे झुका देंगे, पूरा नीचे बेंड कर देंगे तो घर की पूरी लाइट चले जाएगी। तो मीटर के बाद इलेक्ट्रिक मीटर के बाद डबल पोल स्विच और उसके बाद है MCB, मिनिएचर सर्किट ब्रेकर, जो कि इसी को सपोर्ट करता है। हाई करंट आने पर यह सर्किट क्या कर सकता है, बंद कर देता है। या कुछ लोगों के यहां पर MCB नहीं लगा हुआ होता है, कार्ट्रिज टाइप fuse लगा होता है। एक ऐसा fuse होता है जो कार्ट्रिज का बना होता है, हाँ चीनी मिट्टी का बना होता है और उसको उसके अंदर फिट किया जा सकता है, बैठ जाता है उसके अंदर। हाँ, उसके अंदर fuse वायर दिखाई भी देती है। ये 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 यूज होता है इस जगह पे, ठीक डबल पोल स्विच के बाद यूज होता है। अब यहां से करंट, यहां से करंट, लाइव वायर वाली करंट हम बाकी रूम्स में सप्लाई कर सकते हैं और हर रूम में लगे होते हैं अपने अपने मिनिएचर सर्किट ब्रेकर्स या fuse. So this is how the current is supplied from the pole to your house, to internally your house. तो आइए देखें, तो हमने बताया इलेक्ट्रिक power आपके घर पे पहुंच रहा है थ्रू थ्रू केबल्स या अंडरग्राउंड केबल्स, है ना, या तो ओवरहेड वायर्स आ रही है या तो अंडरग्राउंड केबल्स ही आ रही है। हाँ, आपके घर में कौन सा वायर आ रहा है? ऊपर से तार आ रही है मोटी सी, हाँ आप देखेंगे ब्लैक कलर की प्लास्टिक कोटेड वायर होगी क्या, या या अंडरग्राउंड आ रही है। हाँ, बड़े बड़े शहरों में ऐसा हो चुका है, हमारे बनारस में अभी ऐसा नहीं है, हमारे अभी ओवरहेड वायर्स चल रही हैं। तो वायर्स तीन टाइप की मिलेगी, लाइव वायर मिलेगी, neutral मिलेगी और earth वायर मिलेगी, तीन मिलेगी। याद रखिएगा करंट लाइव वायर में है जिसको हम कहते हैं फेज वायर, और इसका पोटेंशियल, लाइव वायर का पोटेंशियल ध्यान दीजिएगा, इसी में 220 वोल्ट होगा, ठीक है, इसी में इलेक्ट्रॉन्स फ्लो कर रहे हैं। जबकि जबकि neutral वायर, neutral वायर क्या करती है, सिर्फ करंट को क्या करती है, ले जाती है, जो वंस करंट इज यूज्ड। अब आता है कंपनी का fuse लगा है, मैंने ये भी बता दिया, और कंपनी के fuse की रेटिंग हम डिसाइड करेंगे। वो हम कैसे डिसाइड करेंगे, जब हम मीटर लगवाएंगे, जिस समय करंट का कनेक्शन लेंगे, तो हमको बताना पड़ेगा हमें कितने कितने किलो वोल्ट का करंट चाहिए, जितने किलो वाट का करंट चाहिए उस बेसिस पे उसका fuse डिसाइड होता है। मतलब एक एग्जांपल समझाते हैं कि एक किलोवाट में पॉइंट फाइव, ध्यान से सुनिएगा, एक किलोवाट में पॉइंट फाइव एम्पियर का fuse लगता है। अगर दो किलोवाट का अगर कनेक्शन लेना है तो वन एम्पियर का fuse लगवा देंगे, ठीक है, समझ में आ गया। चलिए अब आते हैं और आगे बढ़ते हैं। तो हमने बताया कि घर का जो सबसे main switch है, इलेक्ट्रिक मीटर के बाद जो सबसे पहला स्विच आता है वो एक डबल पोल स्विच होता है, वो आयरन के बॉक्स में होता है यूजुअली, और ये ये स्विच को भी अर्थ करना पड़ता है क्योंकि इस पे भी करंट आने का खतरा होता है। अर्थ करने का मतलब होता है कि जो अगर हैवी करंट इस स्विच में आ गई, इस मेटेलिक स्विच में आ गई, यूजुअली मेटल का होता है ऊपर नीचे करने वाला, तो उससे आपको शॉक लग सकता है, इसीलिए इसको भी अर्थ कर देते हैं, earth वायर से कनेक्ट कर देते हैं। और डबल पोल स्विच क्यों, तो मैंने बताया एक ऐसा स्विच जो दो सर्किट को एक साथ संभालता है। कौन से?
neutral और लाइव वायर। एक ऐसा सर्किट जो क्या करता है, एक स्विच जो लाइव एंड neutral दोनों को एक साथ साइमल्टेनियसली सेम टाइम में ब्लो ऑफ मतलब कनेक्ट जोड़ सकता है और हटा सकता है। क्या फायदा होता है ऐसा? मैंने कहा ऐसा करने से फायदा यह होता है कि आपके घर में इलेक्ट्रिक करंट एंटर नहीं करेगी, इलेक्ट्रिक शॉक किसी को नहीं लगेगा। ठीक है, क्या यूज है समझ गया ना? जो main switch है वो कनेक्शंस को ब्रेक करता है, दोनों का, लाइव वायर का भी कनेक्शन ब्रेक कर देता है, neutral वायर का भी ब्रेक करता है। सो यू आर सेफ. आइए एक डायग्राम से देखें कि कैसे पोल से आपके घर में करंट एंटर कर रही है। ये रहा इलेक्ट्रिक पोल, इलेक्ट्रिक पोल से करंट एंटर कर रही है। ये रही लाइव वायर जिसको आप ऊपर देख पा रहे हैं। लाइव वायर में 220 वोल्ट का सप्लाई ऑफ पोटेंशियल है। इसमें अटैच्ड है कंपनी fuse जिसको हम कहते हैं पोल fuse. इस fuse को मैंने कहा सिर्फ बिजली के मिस्त्री जो गवर्नमेंट द्वारा या बिजली कंपनी द्वारा होते हैं वही इसको चेंज कर सकते हैं। यूजुअली ये पोल पे लगा होता है और यहां से करंट एंटर करती है हमारे किलोवाट आवर मीटर में। इस किलोवाट आवर मीटर को neutral वायर भी करंट सप्लाई कर रही है। इस किलोवाट आवर में डबल पोल स्विच लगाया जाता है, इसको भी अर्थ किया जाता है। अर्थ करने का मतलब है इसको, इसका कनेक्शन हमारी अंडरग्राउंड केबल से, अंडरग्राउंड earth से कनेक्शन से दे दिया है ताकि हाई करंट आने पर हमें शॉक न लगे। और उसके बाद एक main switch जो कि डबल पोल स्विच है, एक साथ लाइव और neutral कनेक्शन को स्विच ऑफ या कनेक्ट कर सकता है साइमल्टेनियसली, दोनों को, दोनों को एक साथ। कैसा स्विच है ये? डबल पोल स्विच है ये main switch. बहुत सेफ्टी के लिए जरूरी होता है। यूजुअली मैंने कहा आयरन बॉक्स का बना होता है, इसको अप एंड डाउन करना पड़ता है। और यहां से, यहां से लाइव वायर एंटर करती है अलग अलग रूम्स में, अलग अलग, यस, आपके हॉल में, किचन में, ड्राइंग रूम में, आपके वॉशरूम्स में, यस, आपके स्टडी रूम में, यहां से वो distribution बॉक्स से चली जाती है। और हर एक के साथ लगा होता है एक MCB, हाँ MCB, मिनिएचर सर्किट ब्रेकर। अब आप समझ गए हैं। चलिए Household wiring की बात करते हैं। तो एक सेपरेट कनेक्शन हर एक अप्लायंसेस को देना पड़ता है लाइव वायर द्वारा। सर वो कैसे पॉसिबल है? है ना पॉसिबल? अभी आपको दिखाते हैं कैसे पॉसिबल है। इस डायग्राम को देखिए तो आपको समझ में आ जाएगा कि कैसे हर एक आपके और मेरे घर में जो करंट आ रही है, यस, एक बार रूम की बात करते हैं, पोल से घर में आई, घर से अब distribution बॉक्स द्वारा आपके डिफरेंट डिफरेंट रूम्स में जा रही है, आपके हॉल में जा रही है, डाइनिंग रूम में जा रही है, किचन में जा रही है, वॉशरूम में जा रही है, आपके स्टडी रूम में आ रही है, आपके बेडरूम में आ रही है। ये आपका रूम है, चलो ये तुम्हारा रूम है, ध्यान से देखो। हाँ, इस रूम को ध्यान से देखो। सर ये मेरा रूम नहीं है, अरे इसको देखो, इसको, इसको, है ना। अब ध्यान से देखना, आपको आपका रूम समझ में आ जाएगा। अभी ये तुम्हारे रूम में करंट आ रही है, याद रखना ring system है। कौन सा सिस्टम हम फॉलो कर रहे हैं अपने घर में? Ring system. Distribution box से जो घर के बाहर था, हाँ जो घर के बाहर था, इलेक्ट्रिक मीटर के बाद था, वहां से लाइव वायर एंटर कर रही है। अब हमने 30 एम्पियर का एक MCB लगा रखा है, इसका मतलब है इस कमरे में 30 एम्पियर से अधिक की करंट आएगी तो ये स्विच अपने आप MCB डाउन कर देगा। समझ गए? हाई वोल्टेज हाई करंट आते हुए जब ओवरलोडिंग होती है या जब शॉर्ट सर्किटिंग होती है तो ये करंट चेंज हो जाती है और तब ये MCB अपने आप ट्रिप कर जाता है, अपने आप नीचे गिर जाता है। और जहां गड़बड़ हुई है, जहां वायरिंग में प्रॉब्लम आई है, वहां कनेक्शन ठीक कर दीजिए और फिर अपने हाथ से फिर से स्टेप अप कर दीजिए, हाँ मतलब ऊपर कर दीजिए, ऑन कर दीजिए। ये आपके घर को करंट, हाई करंट से बचाता है, इलेक्ट्रिक शॉक से बचाता है, फायर से बचाता है। मिनिएचर सर्किट ब्रेकर। तो जितने एम्पियर की हमें need है उससे थोड़ा कम, ध्यान से सुनिए, आपके रूम में जितने एम्पियर की जरूरत है उससे थोड़ा सा कम क्या करना चाहिए, MCB लेना चाहिए। ज्यादा एमसी, ज्यादा सर्किट, ज्यादा करंट का नहीं लेना चाहिए, ताकि एक्सेस करंट आते ही क्या हो जाए, अपने आप ब्लो ऑफ हो जाए, अपने आप बंद हो जाए। अब इस लाइव वायर को देखिए, एक रेक्टेंगुलर डिजाइन में लगाया गया है। क्यों, क्यों सर रेक्टेंगुलर डिजाइन लिया गया है? ताकि current to each devices reach करे फ्रॉम टू पाथ। ठीक से सुना, करंट टू ईच डिवाइस, यहां से भी करंट फ्लो कर रही है और यहां से भी कर रही है, तो हर डिवाइस को दो पाथ से करंट मिल जाएगी। अब आप देखेंगे पहला कनेक्शन हम कर रहे हैं, ये रहा पहला कनेक्शन है एक लैंप के साथ। इस लैंप को ध्यान से देखिए, इस लैंप को जनरेट कनेक्ट किया है पहले fuse से, सबसे पहले fuse, फिर उसके बाद एक स्विच और सबसे ऊपर है लैंप। तो fuse पहले क्यों? ताकि अगर करंट यहां fuse पे पहुंचे, अगर कोई शॉर्ट सर्किट, कोई हाई वोल्टेज आ रहा है तो ये fuse ब्लो ऑफ हो जाएगा। जब ये fuse ब्लो ऑफ हो जाएगा तो लैंप भी बुझ जाएगा। ठीक है, तो fuse, स्विच और डिवाइस, देखिए लाइव वायर से इसको करंट मिल रही है और देखिए neutral वायर से वापस neutral में कनेक्ट हो रही है। ठीक है, neutral वायर क्या करेगी, कैरी बैक, रिटर्न बैक करेगी। अगला डिवाइस फिर देखिए इसी लाइव वायर में कनेक्टेड है। ये डिवाइस आपका क्या है, एक सॉकेट है। सर ये सॉकेट क्या होता है? सॉकेट एक ऐसा डिवाइस होता है जिसमें ये छेद बने होते हैं, कभी-कभी थ्री होल्स बने होते हैं और कभी-कभी तो फाइव होल्स होते हैं। हाँ, आप अपने आसपास देखिए, जहां आप बैठे हैं उसके नजदीक में देखिए, क्या बिजली का कोई सॉकेट लगा है आपके बोर्ड में, जहां पे आप पिन लगाते हैं, हाँ जहां आप अपना चार्जर लगाते हैं, उस जिस पॉइंट में चार्जर घुसेड़ते हैं ना, जहां पे आप चार्जर लगाते हैं ना, वो पॉइंट आपका क्या है, सॉकेट है। क्लियर? तो सॉकेट है।
आप देखेंगे यूजुअली थ्री पिन है, तो थ्री पिन वाला सॉकेट है और इस सॉकेट के लिए सबसे पहले अगेन तो जो लाइव वायर जा रही है उससे fuse है, fuse के बाद है स्विच और स्विच से कनेक्टेड है ये सॉकेट। ऑन ऑफ करने का डिवाइस है स्विच और लाइव वायर से ही कनेक्टेड है। देखिए neutral से क्या हो रहा है, again current return back. Similarly आप फैन को कनेक्ट करिए और जितने चाहे और अप्लायंसेस को कनेक्ट कर दीजिए। क्या है सिस्टम का नाम? इस सिस्टम का नाम है ring system, जो कि आपके हर कमरे, हर ड्राइंग रूम, हर जगह क्या हो रहा है अप्लाई। पूरे ही यस अपने जो आप कमरे की वॉल देख लीजिए, ध्यान से देखिए ऊपर, सर वहां तो कोई बिजली की तार नहीं दिखाई दे रही है। अरे भाई, जब आपका मकान बन रहा था, आपका घर बन रहा था, तो उसी दौरान क्या हुआ था, वायरिंग अंदर कर दी गई थी। हाँ, दीवार में कट लगा करके, दीवार को कट करके, हाँ दीवार को कट करके, ईंटों को काट करके उसके अंदर पाइप बिछा दिए गए हैं और उसके ऊपर प्लास्टर कर दिया, इसीलिए आपको तार दिख नहीं रही है। ठीक है, घर को सुंदर बनाने के लिए ऐसा करना पड़ता है, है ना। पहले यूजुअली क्या होती, तारें बाहर हुआ करती थी, अब तारें सब अंदर होती हैं, थ्रू थ्रू पाइप्स क्या करती है, तारें अंदर लगा दी गई हैं। क्लियर है? आप सिर्फ थोड़ी सी तार देख पाते हैं जहां ट्यूबलाइट का कनेक्शन है, वरना आप तार नहीं देख पाते हैं, या फैन के आसपास का छोटा सा क्या करते हैं, तार का कनेक्शन देख पाते हैं, वरना तारें सब गायब। It looks neat and clean, that is why ऐसा करना पड़ता है, है ना। घर सुंदर दिखता है, रूम सुंदर दिखता है। समझ गए अब आप? चलिए अब आपको ले चलते हैं इस ring system के बारे में और डिटेल में बताने कि क्या फायदा है इस ring system का, और क्या कोई और सिस्टम भी है क्या? क्या ring system के अलावा भी कोई सिस्टम है क्या? जी हाँ हाँ है, है रिंग के अलावा भी सिस्टम है, अभी समझते हैं। पहले ring system की बात करते हैं। तो रिंग बना हुआ था, आपने देखा, क्योंकि कंप्लीट पाथ था, करंट दो पाथ से एक साथ फ्लो कर सकती है, तो ये तो बड़ा अच्छा सिस्टम है, करंट का वेस्टेज कम होगा और सबसे बड़ा फायदा क्या है, इस सिस्टम में कॉस्ट ऑफ वायरिंग कम लगेगी, क्योंकि जो लाइव वायर मेन फेज से आई है, मेन मीटर से आई है, वही लाइव वायर आपके रूम में पूरी दौड़ा दी गई है। एक लाइव वायर चाहिए अलग अलग डिवाइसेस को कनेक्ट करने के लिए, इसीलिए कॉस्ट ऑफ वायरिंग सस्ता। दूसरा क्या है, कोई भी अप्लायंस अगर आप यूज कर रहे हैं, बस आप ध्यान दीजिएगा कि जो भी अप्लायंस कनेक्ट करेंगे उसका अपना एक सेपरेट fuse हो। मतलब यह हुआ कि एक अप्लायंस अगर ब्लो ऑफ होगा तो दूसरे अप्लायंसेस पे असर नहीं पड़ेगा। ring system में एक अप्लायंस अगर बुझा, एक अप्लायंस अगर काम नहीं किया तो दूसरे अप्लायंस पे फर्क नहीं पड़ेगा। अज्यूम करते हैं, इस डायग्राम को फिर से देखते हैं, अज्यूम करते हैं कि आपके फैन का fuse ब्लो ऑफ हो गया, ये रहा आपका फैन, यहां पर से इसका fuse खराब हो गया। हाँ, आप जूम करके देख लीजिए। हाँ, तो आप देखेंगे कि सिर्फ फैन बंद होगा, आपका सॉकेट काम करता रहेगा, लैंप काम करता रहेगा और अदर अप्लायंसेस भी काम करते रहेंगे। ये ring system का कमाल है। क्या? क्योंकि हर एक डिवाइस का अपना एक सेपरेट fuse है, तो इसीलिए उस fuse के ब्लो ऑफ होने से उस पर्टिकुलर अप्लायंस पर ही असर पड़ने वाला है। So other appliances keep on working as usual. और क्या फायदा है सिस्टम में? इसमें कई सारे plugs एंड सॉकेट लगाए जा सकते हैं। हाँ, प्लग ऊपर से लगने वाले टॉप को कहते हैं, सही सुन रहे हैं, ऊपर से लगने वाले टॉप को कहते हैं। और सॉकेट तो आप जानते हैं जो छेद छेद बने हुए हैं, 3 या 5, यस, उसे सॉकेट कहते हैं। बट ध्यान ये देना है कि plug and socket same size क्यों नहीं चाहिए, पर अलग अलग fuse वैल्यू के होते हैं। हाँ, छोटा अगर आपको कम करंट चाहिए तो आप 5 एम्पियर वाला ले लीजिए। सर 5 एम्पियर वाला कैसा होता है? इसके जो होल साइज होती है थोड़ी छोटी होती है, होल साइज छोटी होती है, जबकि 15 एम्पियर वाला, यस 15 एम्पियर वाला बड़े डिवाइसेस के लिए होता है, इसकी होल साइज भी बड़ी होती है, इसका जो टॉप होता है ऊपर से भी वो भी बड़ा होता है, ठीक है। और तीसरा क्या फायदा है इस, इस ring system का, तो इसमें एक नई लाइन जोड़नी हो तो बहुत आसान है, एक नया अप्लायंस कनेक्ट करना हो बहुत आसान है। इवन आपके रूम में भी, आपके रूम में कोई नई ट्यूबलाइट जोड़नी हो, नया कोई कनेक्शन करना हो, बहुत ईजी है। बिजली मिस्त्री को बुलाइए, उसको सर्किट मालूम है, आपके किसी भी एक रिंग वाले पार्ट से, किसी भी एक लाइव वायर से क्या करेगा, एक कनेक्शन जोड़ करके कोई डिवाइस जोड़ देगा। ट्राई करके देख लेना। तो इजी है to connect a new appliance, नए को इंस्टॉल करना। अब क्या क्वेश्चन आता है, क्या यही सिस्टम है सर, सिर्फ कोई और सिस्टम नहीं है क्या? जी, क्या आपको पास सिर्फ एक ही सिस्टम है? चलिए पहले एक समझते हैं कि अगर करंट फ्लो कर रही है, देखिए करंट फ्लो कर रही है फ्रॉम वन वायर, ये देखिए ध्यान से देखिए, करंट यहां से फ्लो करते हुए नजर आ रही है। सबसे पहला पड़ा fuse, fuse के बाद आया स्विच, स्विच आ गया, ठीक, fuse के बाद आया स्विच, और स्विच के बाद आ गया हमारा लोड। लोड में मैंने कहा कुछ भी हो सकता है। लेट्स अज्यूम कि मेरे केस में एक बल्ब है, हाँ डायग्राम की सुंदरता पे मत जाइए, मेरे केस में एक बल्ब है, ठीक। और अब आप देखिए, ध्यान से देखिए, फिर लगा दिया मैंने एक डिवाइस, यहां पर है fuse, यहां पर है fuse के आगे एक स्विच, स्विच, हाँ यहां लगा दिया स्विच, और स्विच के आगे लगा दिया फिर कोई डिवाइस। लेट्स से अज्यूम करते हैं एक फैन है ये, हाँ एक फैन है ये, एक बिजली का पंखा है, ठीक है, इसको करंट मिल रही है। तो अब आप देखेंगे ऐसे कनेक्शंस जिसमें कि वायर, लाइव वायर सबको इक्वल अमाउंट ऑफ करंट दे रही है। तो इमेजिन करिए कि अगर आपका ये फैन, हाँ ये है आपका फैन, अगर इसका फ्यूज ब्लो ऑफ होगा, अगर इसका फ्यूज काम नहीं करेगा तो क्या होगा? हाँ, अगर ये फ्यूज उड़ जाए इसका तो क्या होगा? कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा इस बल्ब को, बल्ब एज यूजुअल काम करेगा क्योंकि ये पैरेलल कनेक्शन है। कैसा कनेक्शन है? पैरेलल, क्योंकि करंट को फ्लो करने के लिए पैरेलली बहुत सारे पाथ उपलब्ध है, जैसे पाथ वन, टू, थ्री, मैनी पाथ है। अब आइए एक और ध्यान से देखते हैं डायग्राम। इसमें आप देखेंगे कि करंट तो फ्लो कर रही है, करंट फ्लो कर रही है, पर इसको फ्लो करने के बीच में हमने लगाया एक फ्यूज, फ्यूज के आगे एक स्विच, ये लगाया स्विच और यहां जोड़ दिया इसमें एक, एक लोड, लोड के रूप में हमने जोड़ा इसमें एक बल्ब, ये जोड़ दिया बल्ब। और इसी के आगे ध्यान से देखिए, इसी के आगे जहां बल्ब खत्म उसी लाइव वायर को आगे ले गए और इसमें आगे फिर से अलग फ्यूज जोड़ दिया और फ्यूज के आगे एक फिर से स्विच जोड़ दिया और इसके में, इसके में कनेक्शन कर दिया, अज्यूम करता हूं एक फैन। बताइए कौन से टाइप का कनेक्शन है ये? क्या कहते हैं ऐसे कनेक्शन में जिसमें कि एक डिवाइस के बाद दूसरा डिवाइस कनेक्ट कर दिया जाए, वन आफ्टर द अनदर, जैसे लग रहा है रेल के डब्बे लगा दिए हैं। हाँ, तो इसे कहते हैं सीरीज। क्या बोलते हैं इसे? सीरीज। सीरीज में क्या प्रॉब्लम आती है? सीरीज कनेक्शन में एक सिंगल लाइन में करंट फ्लो कर रही है तो डिवाइस को कम करंट मिलेगी, यहां पर कम करंट मिलेगी, और किसी वजह से लेट्स अज्यूम कि किसी एक वजह से यहां का फ्यूज ब्लो ऑफ हो गया तो ये भी, ये फैन भी चलना बंद हो जाएगा, फैन भी काम करना बंद कर जाएगा, क्योंकि सब एक दूसरे से कनेक्टेड है। एक प्रॉब्लम और आएगी, अगर इस डिवाइस को हाई वोल्टेज चाहिए होगा तो इसको वोल्टेज कम मिल पाएगा। समझ गए? तो ये भी एक बहुत बड़ा चैलेंज है। तो इसीलिए हमारे घर में डिवाइसेस सीरीज में कनेक्टेड नहीं है। क्या आपके घर में भी डिवाइसेस पैरेलल में कनेक्टेड है? तो हाँ, हम सबके घर में डिवाइसेस जो हैं वो पैरेलली यस लाइव वायर से कनेक्टेड है। नॉट दिस, ये नहीं हो सकता, क्योंकि इससे क्या हो जाएगा, एक तो अप्लायंसेस इक्वल वोल्टेज पे काम नहीं करते हैं और अगर उनको करंट मिल रही है तो लेसर अमाउंट करंट पास होने लगेगी। समझ में आ गया? और एक डिवाइस का अगर फ्यूज काम करना बंद कर दिया, एक अप्लायंसेस अगर काम नहीं कर रहे हैं तो आगे के अप्लायंसेस भी सारे यस बंद हो जाएंगे। ठीक है, क्लियर है?
आइए, एक और सिस्टम होता है जिसे हम कहते हैं ring system के अलावा इसे कहते हैं, आप पहचानिए इस सिस्टम को क्या कहते हैं। सर्किट कुछ इस तरीके से भी फ्लो कर सकता है, लाइव वायर कुछ इस तरीके से भी फ्लो कर सकती है। क्या कहते हैं सिस्टम को जिसमें लाइव वायर ऐसे फ्लो कर रही है? ये लाइव वायर है जो आपको दिखाई दे रही है, जिसमें आप देख पा रहे हैं कि फ्लो ऑफ करंट हो रहा है। क्या कहते हैं सिस्टम को? इस सिस्टम का एक स्पेशल नाम है, हम कहते हैं इसको ट्री सिस्टम। तो ये ट्री सिस्टम हमारे घरों के लिए यूजफुल नहीं है जी। हम और आपके घर में जो सिस्टम लगा हुआ है वो ring system है, क्योंकि वो पैरेलली कनेक्ट करता है, जबकि ट्री सिस्टम में क्या बुराई है, वो सीरीज में कनेक्ट करता है। सोचिए एक लाइव वायर यहां से शुरू हो रही है, अगर यहां पर कहीं fuse ब्लो ऑफ हो गया तो इससे जुड़े ये सारे डिवाइसेस काम करना बंद कर जाएंगे। सोचिए यहां जुड़ा ये डिवाइस और ये डिवाइस दोनों काम करना बंद कर जाएगा, क्योंकि यहां का अगर fuse काम करना बंद कर दिया तो यहां पे स्विच ऑफ कर देंगे, ये भी ऑफ हो जाएगा, ये भी ऑफ हो जाएगा। इसीलिए हम ट्री सिस्टम को यूज डायरेक्टली नहीं कर रहे होते हैं। कुछ जगहों पे यूज किया जा सकता है, जैसे बारात वरात में, हाँ, जहां पे बिजलियों की लड़ी सजाई गई होती है, या पूजा पंडालों में आप देखेंगे एक के बाद एक लाइटें जली रही होती हैं, तो उन सब में यूज कर सकते हैं, but not at many places. ठीक है, आइए अब अगला चलते हैं, आगे समझते हैं। ring system के बाद दो सिस्टम समझा आपने, रिंग और fuse, रिंग और ट्री सिस्टम। तो ट्री सिस्टम तो हमारे घर में यूज हो नहीं रहा है क्योंकि वो सीरीज वाले सिस्टम को फॉलो करता है, तो सीरीज वाली बुराई सारी आ जाएगी। अब आता है fuse क्या है। हाँ, आपने क्या इसको देखा है? क्या आपने इस कार्ट्रिज वाले इस डिवाइस को देखा है? एक हिस्सा इसका बॉक्स में अटैच्ड होता है, बिजली के बॉक्स में अटैच होता है, और दूसरा हिस्सा क्या होता है, ऊपर से इसके अंदर फिट हो जाता है। हाँ, इसके अंदर जाकर के बैठ जाता है। इसके अंदर fuse वायर लगी होती है। क्या इसके अंदर fuse वायर, यहां से लेकर यहां तक fuse वायर अटैच होती है, इस मेटल से इस मेटल तक, और इसको क्या करते हैं, इसके अंदर जाके फिट कर देते हैं। हाँ, इसे कहते हैं कार्ट्रिज टाइप। हाँ, ये पोर्सलिन के कार्ट्रिज होते हैं, है ना। हाँ, पोर्सलिन बोले ज्यादा अच्छा वर्ड रहेगा, कार्ट्रिज की जगह बोल देते हैं पोर्सलिन टाइप, है ना। पोर्सलिन के कार्ट्रिज बने हुए हैं। किसके? पोर्सलिन, चीनी मिट्टी होती है ना, ये टूटेगा, गिरेगा तो टूट भी जाएगा, अगर आप कहीं जोर से पटक देंगे तो ये टूट जाएगा। चीनी मिट्टी कप की तरह होता है, जैसे आपके घर में कप प्लेट्स होते हैं, ये पोर्सलिन, ठीक है, इस मटेरियल का बना हुआ है, इसीलिए मैंने कहा पोर्सलिन कार्ट्रिज टाइप। तो क्या है fuse, सबसे पहले समझते हैं। fuse एक सेफ्टी डिवाइसेस है, सही बात है। क्या करना होता है, लिमिट दी करंट। क्या लिमिट दी करंट? अब ये करंट कितनी देना है ये डिपेंड करेगा करंट रेटिंग पे। क्या चीज पे डिपेंड करेगा?
करंट रेटिंग। अब ये करंट रेटिंग कौन डिसाइड करेगा? करंट रेटिंग डिसाइड होगी the amount of current required. आपके घर में कितनी करंट की जरूरत है, कितने वोल्टेज की जरूरत है, ये आप डिसाइड करेंगे। हाँ, जब हम बिजली का कनेक्शन लेते हैं उसी के बेसिस पे fuse डिसाइड होता है। जैसे मैंने एग्जांपल दिया था कि आपको 50 एम्पियर का, सॉरी, 50 एम्पियर का, आ, 50 एम्पियर का fuse लेना पड़ेगा फॉर 10 किलोवाट, ठीक है। 10 किलोवाट के लिए आपको 50 एम्पियर का fuse लेना पड़ेगा। ये, ये गवर्नमेंट द्वारा या कंपनी द्वारा क्या होता है, डिसाइडेड होता है, ठीक है ना। तो उसी को कहते हैं हम लोग क्या, करंट रेटिंग। Fuse की अलग-अलग रेटिंग होती है, जिसने आप बड़े डिवाइसेस चला रहे हैं उसकी fuse की रेटिंग बड़ी होगी, छोटे डिवाइसेस को कंट्रोल करने के लिए 5 एम्पियर का fuse होगा। बड़े डिवाइस जैसे आपको एसी कंट्रोल करना है, हाँ आपके घर में रेफ्रिजरेटर्स हैं, गीजर लगे हुए हैं जो बहुत हाई, हाई करंट लेते हैं, उनके लिए fuse रेटिंग हाई होगी, 15 एम्पियर होगी, ठीक है। तो fuse क्या करता है, आपके डिवाइसेस का सेफगार्ड करता है, आपके सर्किट को, आपके अप्लायंसेस को बचाता है डैमेज होने से। किस प्रिंसिपल पे काम करता है fuse का भी कोई रूल्स हैं? हाँ, तो principle of heating of heating effect of current, ये क्या कहता है? ये बहुत सिंपल सा प्रिंसिपल है जो कहता है कि करंट पे इलेक्ट्रॉन्स जब फ्लो करते हैं तो वो हीट हो जाती है। यस, जो कंडक्टर होता है वो हीट हो जाता है, बस इसी पे काम करता है। हीटिंग की वजह से क्या हो सकती है, टेम्परेचर राइज होगा, जिसकी वजह से fuse वायर मेल्ट हो जाती है। समझ गए? तो क्या प्रिंसिपल है, किस प्रिंसिपल पे fuse बना है, हीटिंग इफेक्ट। और ये हीटिंग इफेक्ट किस पे डिपेंड करता है? ये हीटिंग इफेक्ट अर्थात fuse किस पे डिपेंड करता है? हीटिंग इफेक्ट डिपेंड करता है जो कि करंट और रेडियस, जिस fuse वायर की बात कर रहे हैं उसी fuse वायर को मिलने वाली करंट, करंट पे किस पे डिपेंड करता है, स्क्वायर ऑफ द करंट और cube of the, cube of the radius. मतलब T is inversely proportional to the square of I, inversely नहीं, directly proportional to the square of I and inversely proportional to the cube of the, cube of the, uh, cross section of the wire. ये है ये fuse का फैक्टर जिस पे डिपेंड करता है। दो मेन फैक्टर हो गए, एक है करंट पर और दूसरा क्या है, रेडियस पे। तो करंट पे कैसे डिपेंड करता है, तो मैंने बताया fuse डिपेंड करता है, fuse की जो हीटिंग है वो डिफेक्ट करती है स्क्वायर ऑफ द करंट पर, और fuse डिपेंड करता है inversely to the cube of the, to the cube of the radius. हाँ, जिस वायर के रेडियस का क्यूब, जितना भी वायर होगा उसका 3 टाइम्स कर दो, 3 थ्री टाइम्स मतलब उसकी वैल्यू थ्री से थ्री टाइम्स कर दिया जाए, वैल्यू इंटू थ्री टाइम्स, तो वो क्या बन जाएगा, आपकी वैल्यू आ जाएगी fuse की। इसका मतलब ये भी हुआ कि fuse length of the wire पे डिपेंड नहीं करता है। अगर आप वायर बहुत लंबी कर देंगे तो क्या हो जाएगा, fuse ज्यादा लगेगा या fuse कम लगेगा? जी नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है। fuse वायर की लेंथ पे डिपेंड नहीं करता। fuse वायर लंबी कर दो, छोटी कर दो, कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। सबसे मेन फैक्टर है ये दो चीजें, वायर की रेडियस क्या है और कितना करंट अप्लाई अप्लायंसेस से आ रहा है। चलिए अब fuse किससे बनाते हैं? fuse बना होता है एक पर्टिकुलर मेटल से। हाँ, किससे बना है? और fuse सबसे पहली चीज है कैसा होता है। तो fuse एक बहुत छोटी वायर होती है, एक छोटी थिन वायर होती है, और बनी किससे होती है? बेसिकली ये बनी होती है एक ऐसे मटेरियल से जिसमें मेल्टिंग पॉइंट लो होता है, ताकि जैसे ही जैसे ही हीटिंग हो, जैसे ही करंट पास करे और fuse की करंट रेटिंग, fuse की जो करंट रेटिंग है उससे ज्यादा करंट आए तो वो अपने आप क्या हो जाए, मेल्ट हो जाए और वायर पिघल करके टूट जाए। समझ गए? ताकि वो वायर क्या हो जाए, मेल्ट हो जाए। क्योंकि हर fuse की अपनी एक प्रिस्क्राइब्ड लिमिट होती है, वो प्रिस्क्राइब्ड रेटिंग करंट रेटिंग पे डिपेंड करती है। समझ गए? तो किससे बना होता है, किस मटेरियल से बना होता है fuse? लेड और टिन से बना होता है। सर लेड और टिन से ही क्यों बना होता है, कॉपर और एल्यूमिनियम से क्यों नहीं बना होता है, सिल्वर से क्यों नहीं बना होता है? तो लेड और टिन एक हाई रेजिस्टेंट वायर है, इनका मेल्टिंग पॉइंट भी बहुत लो है, मतलब ये वायर जल्दी पिघल जाती है। जैसे ही टेम्परेचर हाई होता है ये तुरंत पिघल जाती है। कितने डिग्री पे पिघल जाती है? 250 डिग्री आते ही ये वायर पिघल जाती है। तो अगर हाई करंट आएगा तो ये वायर पिघल जाएंगी। तो कॉपर और एल्यूमिनियम को क्यों नहीं यूज करते हैं? क्योंकि कॉपर और एल्यूमिनियम क्या है, वेरी गुड कंडक्टर्स हैं, और गुड कंडक्टर्स के साथ साथ इनका मेल्टिंग पॉइंट भी बहुत हाई है। इसका मतलब है ये जल्दी पिघलती नहीं है। हाई टेम्परेचर आने पर भी लगभग 1080 डिग्री, 1080 डिग्री के बाद ये क्या होगी, मेल्ट होगी। तो, तो आप समझ ही रहे हैं घर के सारे डिवाइसेस क्या हो जाएगा, उड़ भी जाएगा, पता ही नहीं चलेगा। समझ गए ना? चलो कैसे बने हैं, क्या इनका कंस्ट्रक्शन रहा है। तो एक fuse को जो आप देखिए ध्यान से, तो एक fuse में जो कार्ट्रिज टाइप fuse है या पोर्सलिन के जो बने fuse है, बेसिकली वो कुछ इस तरीके से होते हैं। एक सॉकेट होता है जो कि फिक्स्ड ऑन द बोर्ड होता है। इस सॉकेट में पहले से ही, हाँ, इस सॉकेट में पहले से ही क्या लगे होते हैं, दो टर्मिनल होते हैं। एक लाइव वायर को इन करने के लिए वो है टर्मिनल वन, एक लाइव वायर को आउट करने के लिए टर्मिनल टू। बीच में यहां पर देख लीजिए गैप है, यहां इस दोनों टर्मिनल के बीच में एक गैप है। इस गैप को पूरा करता है ये ऊपर का पोर्सिलिन होल्डर।
पोर्सलिन होल्डर अलग से आकर फिट होता है इस पोर्सलिन के सॉकेट में। सॉकेट बोर्ड में लगा होता है, जो बिजली के बोर्ड होते हैं, और ऊपर से क्या करते हैं, ये पोर्सलिन का होल्डर होता है जिसमें खुद में भी क्या है, दो टर्मिनल्स हैं, इन दोनों टर्मिनल्स के बीच में लाइव वायर है, वो जहां जाकर के फिट हो जाता है। ठीक है, ये इन दो टर्मिनल में फिट हो जाता है। नतीजा क्या होता है, सर्किट कंप्लीट। जब सर्किट कंप्लीट हो जाएगा तो करंट फ्लो करेगी, और अगर टेम्परेचर हाई हुआ, फ्यूज रेटिंग के ज्यादा आ गया, फ्यूज की जो करंट रेटिंग थी जिसमें उसको प्रिस्क्राइब्ड लिमिट था, है ना, अज्यूम करते हैं कि फ्यूज है 5 एम्पियर का और करंट वहां आ रही है 15 एम्पियर की, अपने आप क्या हो जाएगा, ये फ्यूज वायर, ये अंदर की वायर देखिए क्या हो जाएगी, मेल्ट हो जाएगी। जैसे ही फ्यूज वायर ब्रेक हो जाएगी, सर्किट टूट जाएगा, आपका डिवाइस शॉक से, डैमेज से बच जाएगा। समझ गए कैसे काम करता है, कब ये फ्यूज वायर मेल्ट हो जाती है? जब इसके अपने हर एक फ्यूज का अपना एक करंट लिमिट है, करंट रेटिंग है, उस करंट रेटिंग के बियॉन्ड जैसे ही वहां करंट सप्लाई होगी, वो वायर हीट होगी, मेल्ट हो जाएगी और ब्रेक हो जाएगी। अब समझ में आ गया? हाँ, कभी-कभी आपके घर में भी क्या होता है, फ्यूज उड़ जाता है, आपके घर की बिजली या आपके कुछ डिवाइसेस की, इवन कभी-कभी आपके कमरे के भी बिजली उड़ जाती है। ऐसा हुआ आपके घर में? श्योर हुआ होगा, कभी ना कभी तो जरूर हुआ होगा। आइए, हमारे जितने भी बड़े-बड़े आजकल कॉस्टली अप्लायंसेस है, इवन आपका रेफ्रिजरेटर, एसीज, गीजर, टेलीविजन, इनमें भी, इनमें भी अलग से फ्यूज लगा हुआ आ रहा है। क्यों सर इनमें अलग से फ्यूज? अरे एक्स्ट्रा सेफ्टी के लिए भैया, इतना महंगा डिवाइस है, 10 रुपए का फ्यूज लगाने से अगर आपके रेफ्रिजरेटर को बचा सके जिसकी कीमत बीस-तीस हजार रुपया है, या आपका एसी जो तीस-चालीस हजार का है, या इवन और महंगा वाला एसी आपने लगाया है, तो उसको बचाने के लिए अगर 10 रुपए का या 20 रुपए का एक कार्ट्रिज टाइप, हाँ कैसा दिखता है कार्ट्रिज टाइप, कुछ इस तरीके से दिखता है। आप देखेंगे इस कार्ट्रिज टाइप के फ्यूज में बीच में ग्लास होता है और यहां पर इस एंड में, इस एंड में मेटल कैप्स लगी होती हैं। इस बीच में पतली सी, बीच में पतली सी फ्यूज वायर होती है जो इन दोनों मेटल्स को, इन दोनों मेटल कैप्स को ज्वाइन करती है। तो अगर इस, ये फ्यूज जब ब्रेक होता है तो यहां से ये डिवाइस, ये, ये तार अलग हो जाती है। समझ गए? बीच से ये फ्यूज वायर ब्रेक हो जाती है जब हाई आपका जो ये इंपॉर्टेंट डिवाइस है, ये महंगे कॉस्टली डिवाइस है, ये बच जाते हैं। है ना बड़ा कमाल का छोटा सा डिवाइस, इतना छोटा सा होता है, हार्डली इतना छोटा सा होता है डिवाइस, उसके अंदर अप्लायंस के अंदर फिक्स हो जाता है, आपका अप्लायंस सेफ। तो अब आता है कि फ्यूज को लाइव वायर में कनेक्ट करना चाहिए कि neutral वायर में। अब बताइए, आपसे क्वेश्चन पूछ रहा हूं कि करंट कौन ले आता है, फेज वायर मतलब लाइव वायर ले आती है कि neutral वायर लाती है? तो सीधी सी बात है, करंट जब एंटर कर रहा है लाइव वायर से तो फ्यूज को भी लगाना चाहिए लाइव वायर पे। आइए एक एग्जांपल से समझते हैं, इसमें डायग्राम से भी समझेंगे। तो फ्यूज को जब भी कनेक्ट करना है लाइव वायर में, और वो भी अप्लायंस से पहले।
अप्लायंस के बाद मत लगाइएगा fuse, पहले fuse, स्विच, फिर अप्लायंस। फिर से सुनेंगे, fuse, स्विच, फिर अप्लायंस। आपने डायग्राम में भी देखा था। तो अब जैसे ही करंट एक्सीड करेगी, जो fuse की रेटिंग के बियॉन्ड होगा, तो वो मेल्ट कर जाएगा, सर्किट ब्रेक, सर्किट ब्रेक, तो आपका अप्लायंस बच जाएगा। हां, अगर fuse को आपने neutral में कनेक्ट कर दिया तो क्या होगा, ध्यान से समझिएगा। अगर कोई डिफेक्ट हुआ और आपके अप्लायंस में हाई करंट फ्लो भी किया तो the fuse will blow off and the circuit current will stop. But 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 problem कहां है? एक्सेसिव करंट फ्लो करने की वजह से the appliance will remain connected to high potential. ठीक है, आपका अप्लायंसेस हाई पोटेंशियल से कनेक्टेड है, जो कि आपको शॉक देगा, आपको एक टेरिबल इलेक्ट्रिक शॉक लग जाएगा। इससे बचने के लिए हमेशा fuse को लाइव वायर में कनेक्ट करना है। समझ गया ना? तो अगर fuse लाइव वायर में कनेक्टेड नहीं है तो neutral वायर पे कनेक्ट होने से आपको शॉक लगेगा, आपका अप्लायंस, आपके अप्लायंस से आपके बॉडी पे करंट आ जाएगा। ठीक है, सो इसीलिए बहुत ध्यान देना है, fuse को यूज करना है तो बहुत संभल के। It is highly unsafe to use fuse in the neutral wire, क्योंकि because मैंने रीजन दे दिया, the person comes in the contact of the mains through the live wire. समझ में आ गया? हाँ, समझ में आ गया। आइए आगे बढ़ते हैं। तो करंट रेटिंग मैंने बताया, अलग-अलग डिवाइसेस की अलग-अलग रेटिंग है। आप क्या डिवाइस यूज कर रहे हैं सबका fuse अलग होगा, सब में एक जैसा fuse नहीं लगता है। तो हमारे घर में अगर कोई लाइट डिवाइस है, जैसे आपके घर में जो पंखे लगे हैं, बिजली लगी हुई है, हाँ ट्यूबलाइट लगी हुई है, छोटे मोटे कोई और डिवाइस लगे हैं, आपका मोबाइल का चार्जर लगा है, आप देखिए वो छोटे वाले पिंस में लगते हैं, इनकी fuse रेटिंग 5 एम्पियर होती है क्योंकि इनको करंट कम चाहिए। हाँ, करंट कम चाहिए क्योंकि इसमें लाइव वायर के पास सिर्फ 5 एम्पियर तक की करंट कैरिंग कैपेसिटी है। तो ऐसे डिवाइसेस जैसे इलेक्ट्रिक फैन, ट्यूबलाइट्स या आपके जो मोबाइल चार्जर्स हैं, इनमें कम करंट चाहिए, 5 एम्पियर का करंट चाहिए, तो उसके लिए 5 एम्पियर की fuse रेटिंग होती है। इसका मतलब 5 एम्पियर से ज्यादा करंट अगर इसमें आएगी तो ही fuse ब्लो ऑफ करेगा। समझ गए? अगला है एक थिक fuse वायर। अगर आपके घर में कोई ऐसा अप्लायंस जैसे मैंने कहा गीजर, हाँ रेफ्रिजरेटर, एसीज ये लगे हैं, तो इनको हाई करंट चाहिए होती है। कितनी करंट चाहिए होती है? 15 एम्पियर की। हाई करंट की वजह से इनको ज्यादा करंट चाहिए, तो इसीलिए इनके fuse भी बड़े रेटिंग के होते हैं, 15 एम्पियर की रेटिंग के होते हैं। कितना? 15 एम्पियर की रेटिंग के होते हैं। समझ गए? अब कैसे मेजर करें कि क्या करंट रेटिंग होनी चाहिए fuse की? तो एक फॉर्मूला भी है। हाँ, फॉर्मूला है total power of the appliances and voltage.
वैसे ये फॉर्मूला कहां से आया है? तो वो फॉर्मूला आया है power के फॉर्मूले से। power का फॉर्मूला होता है करंट इनटू पोटेंशियल डिफरेंस, ये होता है formula. Power of the appliance is equal to potential difference into current. अब इसी को मुझे करंट निकालना है, आई स्टैंड्स फॉर करंट, तो फॉर्मूला लग जाएगा power अपॉन वोल्टेज, यही रहा टोटल power अपॉन वोल्टेज। समझ में आ गया ये फॉर्मूला कहां से आया कि करंट रेटिंग ऑफ fuse कैसे निकालेंगे, समझ गया ना, power अपॉन वोल्टेज। अब आता है MCB. तो मैंने बताया आजकल आप और मैं क्या कर रहे हैं, नॉर्मल कार्ट्रिज टाइप fuse या नॉर्मल जो पोर्सलिन fuse था वो यूज नहीं कर रहे हैं, वो ओल्ड टेक्निक है। आजकल हम यूज कर रहे हैं MCB, मिनिएचर सर्किट ब्रेकर, जिसकी काम है कि जैसे ही हैवी करंट ब्लो करेगा अपने आप ये क्या करेगा, नीचे डाउन हो जाएगा। हाँ, अपने आप कट से डाउन हो जाएगा, माइक्रो सेकंड्स में अपने आप को क्या करेगा, करंट को रोक लेगा, हैवी करंट को रोक लेगा। कितने माइक्रो या मिली सेकंड्स में रोक लेगा, समझ गए। और जब आपके घर में पता चल जाए आपको कहां गलती हुई है, कहां शॉर्ट सर्किटिंग हो रही है, कहां ओवरलोड हो रहा है, आप उसको करेक्शन करा लीजिए और फिर क्या करिए, वापस fuse अप कर दीजिए, नॉर्मल करंट फ्लो करेगी। समझ गए। अपने आप को क्या करता है, ये ब्रेक ऑफ कर देता है, अपने आप बंद कर देता है करंट की सप्लाई। फिर आता है स्विच की बात करते हैं, तो स्विच क्या होता है, एक ऐसा डिवाइस जो ऑन और ऑफ, हाँ ऑन कर दो ऑफ कर दो, इसी स्विच से तो करते हो। ऑन ऑफ डिवाइस होता है जो कि लाइव वायर से कनेक्टेड होता है। अब स्विच दो टाइप के हैं, सिंगल पोल स्विच ही आप और मैं यूज कर रहे हैं। आपके जो रूम में जो स्विच लगा है, जिससे आपने फैन ऑन किया है, आपने अपने मोबाइल का चार्जर ऑन किया है, आपने अपना लैपटॉप लगाया है और उसको लगा दिया है, तो वो सब आप यूज कर रहे हैं single pole switch. Single pole switch सिर्फ और सिर्फ लाइव वायर को डिस्कनेक्ट करता है। क्या चीज? एक अप्लायंसेस को ऑन ऑफ करता है और सिर्फ और सिर्फ लाइव वायर को डिस्कनेक्ट करता है, इसीलिए इसका नाम है सिंगल पोल स्विच। जबकि डबल पोल स्विच आपके मेन मीटर, जो घर का बिजली का मीटर है, हाँ किलोवाट आवर वाला मीटर है, उसके ठीक बाद लगता है ये डबल पोल स्विच, जिसका काम बेसिकली क्या होता है, दोनों लाइव वायर और neutral वायर के कनेक्शंस को ब्रेक और मेक करना। समझ गए? ये ऑन ऑफ करता है दोनों डिवाइस। ये बहुत एक्स्ट्रा सेफ्टी में काम आता है। चलिए, क्यों अब स्विच को भी लाइव वायर में कनेक्ट करना चाहिए? अब आप सिंपल जानते हैं, जैसे fuse को लाइव वायर में कनेक्ट करते हैं तो स्विच को भी कहां करेंगे, लाइव वायर में। तो लाइव वायर में कनेक्ट करते हैं, बता दिया कि हर अप्लायंसेस किसी हाई पोटेंशियल द्वारा लाइव वायर से कनेक्टेड होता है। अब जब करंट फ्लो कर रही है तो सर्किट कंप्लीट करेगी, और मैंने कहा neutral वायर क्या करती है, return path for the current बन जाती है। यही है बेसिक रूल। पर जैसे ही हम क्या करते हैं, ऑफ कर देते हैं, सर्किट ब्रेक हो जाता है, करंट फ्लो करना बंद कर देती है, डिवाइस बंद हो जाता है, काम खत्म। ऑन ऑफ तो आप जानते हैं, बट प्रॉब्लम कहां है? प्रॉब्लम यह है कि हमने स्विच को कनेक्ट कर दिया है neutral वायर में।
अब क्या होगा? अब, अब neutral वायर में कनेक्ट करोगे तो स्विच ऑन ऑफ करने की जरूरत नहीं है, डिवाइस ऑन ऑफ करो, डिवाइस चलता रहेगा। देखिए अब आप ये सीन देखिए, अब आप देखेंगे यहां पर एक स्विच है जो ऑन पोजीशन पर है, सर्किट कंप्लीट होता हुआ नजर आ रहा है, देखिए। और यहां पर देखिए, इस वाले नीचे में देखिए, स्विच ऑफ पोजीशन पे है, सर्किट कंप्लीट नहीं है, ठीक है। अब लाइव वायर के अलावा कहीं और कनेक्ट करेंगे तो भी आप प्रॉब्लम में रहेंगे, ठीक है। Even the live wire connecting the terminal of the appliances can be touched if the switch is off. वैसे आपको नहीं करना है, मैं आपको सख्त मना कर रहा हूं, please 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 do not touch the wires which are open, specially ऊपर की जो अगर थिक कोटिंग होती है, जो प्लास्टिक की इंसुलेटिंग कोटिंग होती है, न हो, आप ऊपर से न छीलें, केयरफुल रहें जब जब आप वायर्स के साथ या इलेक्ट्रिकल कनेक्शंस के साथ हैं। हाँ, सेफ्टी फर्स्ट। तो लाइव वायर को आप टच कर सकते थे अगर स्विच ऑफ है, मैंने मना किया, ये लापरवाही आप नहीं करेंगे। स्विच ऑफ रहेगा तो आप सेफ रहेंगे, ठीक है, बिकॉज लाइव वायर और neutral वायर दोनों उस समय जीरो पोटेंशियल पे होंगे। बट मैंने कहा अगर गलती से लाइव वायर में स्विच कनेक्टेड नहीं है, आप स्विच ऑन ऑफ कुछ भी करिए, अभी भी आपके डिवाइस में हाई पोटेंशियल रीच करेगा। So it is very deceptive and dangerous to connect a switch to a neutral wire. Neutral wire connect करने से बावजूद आपका डिवाइस ऑलवेज कनेक्टेड बताएगा, समझ गए? वेरी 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 अनसेफ। और, और क्या ध्यान देना है safety precaution में, और ये ध्यान देना है कि आपको कभी भी स्विच को वेट हैंड से टच नहीं करना है, क्योंकि पानी लगने से लाइव वायर के बीच में और आपके हाथ के बीच में एक कंडक्शन लिंक बन जाता है, एक कंडक्टिंग लेयर बन जाती है, जिसके बाद आपको शॉक लग जाता है, समझ गए? तो वेरी अनसेफ है। आइए earthing समझते हैं। हाँ, आपके घर में आपके डिवाइसेस के साथ earthing करना जरूरी है। क्या कभी आप फ्रिज को छूते हैं और कुछ झंझनाहट सी महसूस होती है, या आपके घर में कूलर है, खास करके वो जो लोहे वाले कूलर होते थे पहले, डेजर्ट कूलर है, क्या है? आप कभी कूलर चलाते हैं तो आपको कुछ हल्की सी झंझनाहट लगती है, या कोई ऐसा डिवाइस जो मेटल बॉडी का है, हाँ, अगर आपके रेफ्रिजरेटर या आपके कूलर से जो झंझनाहट महसूस हो रही है, इसका मतलब है कि उसकी बॉडी में करंट आ रहा है।
तो इलेक्ट्रिकल डिवाइसेस में अगर करंट आने लगे, स्पेशली जिनकी बॉडी, जैसे मैंने कहा आयरन प्रेस, उसकी बॉडी तो मेटल की होती है, तो उसमें अगर करंट आए और आप टच करें तो आपको भी करंट लग सकता है। जैसे मैंने कहा रेफ्रिजरेटर जो कि मेटल की बॉडी का बना होता है, कूलर्स खास करके डेजर्ट कूलर, गर्मी वाले कूलर, जो बड़े वाले कूलर, लोहे वाले कूलर होते हैं, उनकी बॉडी में अक्सर करंट आ जाता है। कैसे आता है? तो मैंने कहा लाइव वायर का ऊपर का इंसुलेटिंग मटेरियल, जो ऊपर की प्लास्टिक मटेरियल होती है, यूसेज के बाद, पुराना हो जाने के बाद बॉडी से टच करने लगता है, तो करंट उसकी बॉडी में भी चलने लगता है। उस डिवाइस की, हाँ आयरन प्रेस की या रेफ्रिजरेटर की या वो इलेक्ट्रिक कूलर की, बिजली के कूलर की, उनकी बॉडी में करंट आने लगता है और आप और मैं छूते हैं तो तेजी से शॉक लग जाता है। समझ गए? उसको बचाने के लिए लगाया गया है लोकल earthing. आपके घर में अगर किसी वजह से करंट एक्सेस आ रही है तो उसको खींचने के लिए लगाना पड़ता है लोकल earthing, जिसको हम ग्राउंडिंग कहते हैं। कैसे करते हैं आइए। लोकल earthing के लिए आपको घर के जहां मीटर है उसके पास ही एक गहरा गड्ढा बनाना है। कितना गड्ढा बनवाना पड़ेगा? हाँ, जब मकान बन रहा होगा ना तभी आपके मम्मी पापा ने बनवा दिया होगा। हाँ, जो फ्लैट में रह रहे हैं, ध्यान से सुनिएगा, अगर आप लोग फ्लैट में रह रहे हैं तो आपके जो बिल्डिंग जिसने बनाई है, जिस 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 इंफ्रास्ट्रक्चर वाले ने उस बिल्डिंग को बनाया, उसने अपनी बिल्डिंग के नीचे बनवाया होगा ये, और वहां से मीटर द्वारा आपको क्या होगा, earthing का कनेक्शन दिया होगा। तो लोकल earthing के लिए किलोवाट आवर मीटर जो मेन मीटर है उसके बगल में दो से तीन मीटर गहरा गड्ढा खुदवाना होता है। इस गड्ढे में एक कॉपर की रॉड, एक कॉपर की रॉड डालते हैं। उस कॉपर की रॉड में एक कॉपर का पाइप, साथ में क्या होता है, कॉपर की बड़ी प्लेट। ध्यान से सुना आपने, आपने देखा कि दो से तीन मीटर गहरा ये गड्ढा बनवाया, इसमें मोटा सा होल, होल में कॉपर वायर इस पाइप के अंदर, और इसके साथ जुड़ी है एक थिक कॉपर प्लेट, और इस कॉपर प्लेट के चारों तरफ चारकोल मतलब कोल और सॉल्ट का मिक्सचर और खूब सारा पानी, खूब सारा पानी इंसुलेटिंग मटेरियल करने के लिए, कंडक्टिंग मटेरियल करने के लिए। और यहां से जो ये तार बाहर निकल रही है, यही हमको कनेक्शन देना है घर के मीटर में भी, किसको, हमारे बिजली के मीटर को, ताकि अगर उस पर भी हैवी करंट आए तो करंट विड्रॉ हो जाए, और हमारे घर के डिवाइसेस में भी। हाँ, हमारे घर के जो बड़े डिवाइसेस हैं, इवन जो आपने थ्री पिन प्लग पड़ा था ना, तो उसमें जो सेंटर वाला पिन था उसको देने के लिए। समझ गए क्या करता है ये? मैंने बताया हेल्प करता है ये प्लेट क्या करने के लिए, एक्सेस करंट विड्रॉ करने के लिए। और सेफ्टी के लिए क्या करना पड़ता है, इसमें चारकोल और सॉल्ट डाल देते हैं नीचे, ताकि अच्छा कांटेक्ट प्लेट और अर्थ के बना रहे।
तो कैसे काम करता है मैंने बता दिया। ये जो अर्थ वायर है, ये अर्थ वायर कनेक्ट कर दी जाती है टू दी डिवाइसेस। जो भी हमारे घर में मेटल के डिवाइसेस लगे हैं उनकी बॉडी से कनेक्ट कर दिया जाता है। इसे हम कहते हैं earthing of an appliance. Earthing on appliance के लिए क्या करते हैं जरा समझिए। ये रहा एक मेटल का डिवाइस, इसकी बॉडी मेटल की है। ध्यान से देखिए, इस अप्लायंस की बॉडी एक मेटल की है, ये लिखा हुआ है साफ साफ, metallic case of the appliance. Assume करिए ये आयरन प्रेस है, हाँ सोचिए ये आयरन प्रेस है और इस आयरन प्रेस को कनेक्ट करती है ये लाइव वायर, ठीक है, लाइव वायर और स्विच, पहले फ्यूज फिर स्विच। अब यहां से ध्यान से देखिए, यहां से ये अगर लाइव वायर बहुत बार मूव हो, हटे, है ना, ऊपर का प्लास्टिक की कोटिंग रिमूव हो जाती है। यहां से जब प्लास्टिक की कोटिंग रिमूव हो जाती है तो करंट इस मेटल बॉडी में आ जाती है। देखिए इस आयरन प्रेस की बॉडी में आ जाती है और हम लोग अगर इसको टच करेंगे तो हमें भी करंट लग जाएगा। समझ गए कभी-कभी क्यों आपकी फ्रिज, क्यों आपका कूलर आपको कभी-कभी करंट मारता है, ये रीजन है। समझ जाइए कि उसकी लाइव वायर का ऊपर का इंसुलेटिंग मटेरियल हट गया है और उसकी बॉडी को टच कर रहा है, मेटल बॉडी को टच कर रहा है। इसीलिए इस मेटल बॉडी को ही क्या करते हैं, इस मेटल बॉडी को ही अर्थ वायर से कनेक्ट कर देते हैं। देखा, अगर एक्सेस करंट आएगी तो ये एक्सेस करंट आपके धरती पर, आपके घर में जो बना है और लोकल earthing वहां चले जाएगी, आप सेफ हैं। अधिक से अधिक आपको एक हल्का शॉक लग सकता है, बट आप मरेंगे नहीं। हाँ, डेडली शॉक नहीं होगा, आप फिजिकली इसको बियर कर पाएंगे। समझ गए कैसे काम करता है? आइए थ्री पिन प्लग देखते हैं। थ्री पिन प्लग जैसे ही देखेंगे तो आप देखेंगे कि सबसे टॉप वाला पिन जो है सबसे थिक पिन है। हाँ, इसको पिन बोलते हैं। ये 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 थ्री पिन प्लग कहां लगता है? सॉकेट में लगाते हैं। It is placed in a socket. Socket में छेद होते हैं, आपने देखा होगा आपके बिजली के बोर्ड में लगा हुआ है, और आप ऊपर से जाकर के, हाँ, आपका चार्जर, वो मोबाइल का चार्जर हो या आपके लैपटॉप का जो ऊपर का पिन हो, हाँ, उसे हम प्लग पिन कहते हैं। पिन लगी होती है ना आगे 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 मेटल का बना होता है, उसे प्लग पिन कहते हैं। तो पिन यूजुअली कॉपर की बनी होती है। हाँ, ये पिन जो सबसे बीच वाली पिन है ये earthing पिन है, और लेफ्ट में लगी है लाइव पिन। देखिए एल से लेफ्ट, एल से लाइव, लेफ्ट पे लाइव पिन है, ठीक है। कौन सी? लेफ्ट पर लाइव, एल से लेफ्ट, एल से लाइव, लाइव वाला पिन लेफ्ट है तो बचा राइट में, ठीक है। अर्थ पिन हमेशा मोटी और थिक होती है, देखिए क्यों? ताकि अर्थ पिन का कनेक्शन पहले हो, ज्यादा बड़ी होती है, थिक होती है, और यह भी होता है इसलिए ताकि अर्थ पिन किसी और में फिट हो ना सके। हाँ, आप चाहें कि लाइव वायर में अर्थ पिन फिट कर पाए, नहीं फिट होगा, समझ गए ना। तो earth pin is thicker and longer. आते हैं सॉकेट को देखते हैं। सॉकेट भी कुछ इस तरीके से बनाया गया है कि अर्थ पिन के लिए थिकर, थिकर होल है और लाइव एंड neutral के लिए सेम साइज के दोनों के होल्स हैं, लाइव और neutral के। चलिए अब safety precaution, प्लग और सॉकेट को यूज करते समय अगेन सिमिलर safety precautions है, ड्राई होना चाहिए, वेट हैंड नहीं यूज करना चाहिए। और जब आप प्लग एंड सॉकेट को फिट करें, देखिए हल्के से फिट मत करा करिए। जब आप चार्ज करते हैं मोबाइल तो पूरा अच्छे से क्या करिए, सॉकेट को अंदर डालिए, है ना, सॉरी पूरे अच्छे से क्या करिए, पिन को, हाँ ऊपर से जो लगा प्लग है, प्लग पिन है, उसको पूरा टाइटली फिट करिए, समझ गए? हल्के से मत फिट करिएगा वरना शॉर्ट सर्किटिंग होने लगेगी, स्पार्किंग होने लगेगी और आपका सॉकेट जल भी जाएगा। चलिए थ्री टाइप ऑफ वायर्स हमारे घर में यूजुअली यूज हो रही है। पहले, पहले इनकी वायर का, लाइव वायर का कलर रेड हुआ करता था, आजकल हम लोग यूज कर रहे हैं ब्राउन। neutral वायर को पहले हम लोग करते थे ब्लैक, आजकल यूज करते हैं लाइट ब्लू। और पहले अर्थ का कनेक्शन ग्रीन, आज भी ग्रीन या येलो। ये colour coding क्यों करता है, क्या करता है colour coding सर, क्यों तारों का रंग जरूरी है? अरे भाई जब बिजली मिस्त्री काम कर रहा है, जो इलेक्ट्रिकल कनेक्शंस दे रहा है, उसे पता होना चाहिए। आज एक बिजली काम कर मिस्त्री कर रहा है, कल कोई और बिजली मिस्त्री वहां पर आपके घर में डिवाइस में काम कर रहा होगा। तो in order to know, in order to know कि हम डिवाइस को जब हम छू रहे हैं, बिजली के तारों को छू रहे हैं, तो किसमें करंट है, ही शुड नो इट, ताकि आप बहुत आसानी से काम कर सकें। इसीलिए colour coding से पहचान लिया जाता है। ये रही हाई टेंशन वायर, आप इसको देखिए, जैसा नाम है इस वायर की खास बात है कि ये बहुत ऊंचे ऊंचे केबल टावर्स में लगी होती है। कैसी वायर होती है, मैंने कहा ये बहुत हाई कैपेसिटीज की करंट को कैरी कर सकती है। क्या? वेरी हाई कैपेसिटीज की करंट को कैरी कर सकती है। इसमें हाई वोल्टेज फ्लक्चुएशन बियर करने की एबिलिटी होती है। ये वायर बर्न नहीं होती है एक्सेसिव हीटिंग से। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज है, very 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 high voltage of current को पास करता है। इनमें रेजिस्टेंस बहुत कम होता है। क्यों? क्योंकि इनकी सरफेस एरिया बहुत बड़ी होती है, ह्यूज सरफेस, बहुत मोटी मोटी वायर होती है और बहुत ऊंची होती है। क्योंकि मैंने बताया क्योंकि इसमें बहुत हाई करंट होता है और आसपास के रीजन में ये खूब सारा मैग्नेटिक इफेक्ट पैदा करती है। समझ गए ना? इवन कभी-कभी इसमें चड़चड़ाहट की आहट भी आती रहती है, बिजली के यस सर्किटिंग की आवाज भी आती रहती है। क्या सर्किट्स में प्रिकॉशंस करना चाहिए जब आप Electricity यूज कर रहे हैं? सबसे पहले दो डर है, दो मेजर डर है बिजली से। पहला आग लगने का डर है और बिजली का शॉक। देखिए जैसे कहते हैं ना कि बिजली या, या फायर, जैसे दोनों चीजें दोनों साथ साथ चलती हैं, सही कह रहे हैं। अब बिजली अगर आपके घर में सही से यूज करें तो आपके लिए बड़े काम की है, और अगर थोड़ी लापरवाही कर दें तो किसी की जान भी जा सकती है। चलिए, तो फायर कॉज कब होती है? जब लाइव वायर ओवरहीट हो जाती है। अब लाइव वायर ओवरहीट क्यों हो जाती है? जैसे लाइव वायर हीट होने के बहुत सारे रीजन है। हो सकता है शॉर्ट सर्किटिंग हो गई हो, दो वायर्स आकर के लाइव वायर्स मिल जाती हैं, उसकी वजह से क्या होता है, शॉर्ट सर्किटिंग हो जाती है। तो ज्यादा अच्छा क्या होगा कि जब हम वायर्स यूज करें तो प्रॉपर करंट कैरिंग कैपेसिटी। वैसे मैं समझाता हूं कि आपके एसी का कनेक्शन देना है आपके घर में, तो आपने जो वायर लगाई हुई है वो नॉर्मल बल्ब वाली तार एसी के लिए लगा रखी है। जी नहीं, आपका एसी नहीं चलेगा। जैसे ही आप ऑन करेंगे तार शॉर्ट सर्किट से उड़ जाएगी, हाँ फट से बोल जाएगी। कभी करना नहीं है पर मैं आपको बता दूं, बहुत बहुत क्या हो जाएगा, वो काम नहीं करेगी। मतलब एक वायर जो बल्ब को स्विच ऑन करने के लिए चाहिए होती थी, वो वायर को आप एसी में यूज कर रहे हैं, जो कि बहुत हाई करंट वाला डिवाइस है, काम ही नहीं करेगी। इसीलिए प्रॉपर रेटिंग की तार लीजिए। हाँ, अलग अलग रेटिंग की तार आती है, ये भी ध्यान दीजिएगा। जितनी थिक तार होगी उतना हायर करंट्स को वो ब्लास्ट करने देगी। और इलेक्ट्रिक शॉक से बहुत ध्यान देना है। इलेक्ट्रिक शॉक क्यों लगता है, करंट का झटका क्यों लगता है? अगर आपके डिवाइस में इंसुलेशन ठीक से नहीं है, हाँ प्रॉपर इंसुलेशन नहीं लगाया गया है, लाइव वायर बॉडी को टच कर रही है, या आपने गलत तरीके से वेट हैंड से, हाँ आपका हाथ गीला था या डिवाइस गीला था, आपने उसको टच कर लिया है, या डिवाइस में earthing प्रॉपर नहीं की है, या उसमें fuse प्रॉपर प्रोवाइडेड नहीं है, या यह भी हो सकता है कि आपने उस डिवाइस की बॉडी को अर्थ नहीं किया है। मैंने बताया था जो भी मेटल के डिवाइसेस हैं उनकी बॉडी को अर्थ कर देना चाहिए ताकि करंट एक्सेस आए तो अर्थ में चले जाए, आपको करंट ना लगे, आप सेव हो जाए। तो बिजली से कोई असावधानी नहीं करनी है, कोई कोई लापरवाही नहीं करनी है। This brings to the end of the entire chapter household circuit as per the your current syllabus, and that is exclusive course. ये सब कुछ, सब कुछ मेरे सुपरस्टार्स के लिए है एक्सक्लूसिवली। हाँ, ये सब कुछ पेड कोर्स है, पर हम ला रहे हैं आपके लिए एब्सोल्युटली फ्री, क्योंकि मुझे यकीन है मेरे सुपरस्टार्स स्पेशल हैं और ये, ये लगातार लाइव सेशन सब आपके चलते रहेंगे। बहुत जल्दी ही हम आपके लिए बुलेट सीरीज और मैराथन सीरीज भी ला रहे हैं। मिलते हैं अगले लाइव लेसन्स में। Bye, take care, God bless you, take care.